स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट और पावरफुल साबित होने वाला है, क्योंकि Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म पर अब साइंस का जो तीन चैप्टर पढ़ा करके छोड़ दिया गया था, अब वो दो चैप्टर जो केमिस्ट्री का बचा हुआ है वो भी अब समाप्त कर दिया जाएगा आपके बोर्ड एग्जाम के पहले। क्लास टेंथ वाले विद्यार्थियों को साइंस का तो बिल्कुल टेंशन ही नहीं लेना है। आपको लग रहा होगा कि मतलब Gyapan Academy जो है ना बड़ा धीरे धीरे चल रहा है, but there is nothing as such. Try to understand. आपको भी तभी जाकर के मतलब आप भी तभी जागरूक होते हैं ना जब आपका बोर्ड एग्जाम करीब आता है, तो आप ही के हिसाब से हम लोग भी जागरूक होते हैं। भले आप माने या ना माने, भले आप ऐसे कमेंट में कह देते हो कि सर Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म पर देख रहा हूँ कि बड़ा धीरे धीरे जो है ना वीडियो अपलोड हो रहा है, बट आपको पता है कि आप भी बहुत धीरे धीरे ही चल रहे हैं, ठीक है ना। बोर्ड एग्जाम जब बहुत करीब आता है ना तब भी आप भी पढ़ने के लिए काफ़ी जागरूक होते हैं। तो हम लोग भी जो है ना जितने भी Gyapan Academy और Gyapan Academy के टीम है, हम सभी आप सभी के प्रति तभी जागरूक हो पाते हैं जब वीडियो पर व्यूज़ और बहुत ज़्यादा जो है ना मतलब वीडियो के साथ मतलब जो है ना कमेंट आता है, तभी जाकर के हम लोग भी काफ़ी अट्रैक्ट हो पाते हैं। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग जो है ना केमिस्ट्री के चौथे लेसन कार्बन एवं इसके यौगिक नाम के चैप्टर को बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ेंगे इस वीडियो में। और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, वीडियो को स्किप नहीं करना है। अच्छा लगे तो लाइक करना है, चैनल पर नए हैं तो छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब के लिए कोई खर्चा नहीं है। तो चलिए बिना देर के हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। देखिएगा यहाँ पर जो है ना ये केमिस्ट्री का जो लेसन है कार्बन एवं इसके यौगिक। तो सबसे पहले हम लोग कार्बन के परिचय को समझ लेते हैं, मतलब कार्बन से रिलेटेड एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है, तो क्यों ना हम लोग इसके परिचय को समझ लें और इसी परिचय से एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बोर्ड बना लेता है। कैसे, तो सुनिएगा, परिचय इसका समझिएगा बहुत इत्मीनान से। कार्बन प्रकृति में सबसे अधिक पाए जाने वाले तत्वों में, मतलब कि प्रकृति में अपने वायुमंडल पर मान के चलिए कि बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं, ठीक है ना, लेकिन उसमें ये जो कार्बन है ना ये पंद्रहवें नंबर स्थान पर आता है। कितने नंबर? पंद्रहवां, यानी एक दो तीन चार पाँच करोगे ना तो पंद्रह नंबर जो आएगा ना वो पंद्रहवें नंबर स्थान पर आता है। ये ऑलवेज कीप इन माइंड। कार्बन की परमाणु संख्या छः होती है, ये ऑलवेज कीप इन माइंड, ये दिमाग में बैठा लेना है। कार्बन की परमाणु संख्या, चूंकि हाइड्रोजन एक नंबर पर है, हीलियम दो नंबर पर, लिथियम तीन नंबर पर, ठीक है ना, hydro, hydrogen helium lithium beryllium चार नंबर पर, बोरान पांच नंबर पर और कार्बन छह नंबर पर। इसलिए कार्बन जो है ना, कार्बन की परमाणु संख्या छः। संयोजक इलेक्ट्रॉन की बात करें, ठीक है ना, तो इसका चार होता है और संयोजकता इलेक्ट्रॉन की बात करें तो चार होता है। अब आप कहेंगे कि सर संयोजक और संयोजकता में क्या फर्क होता है, देखिए मैं बता रहा हूँ। जब भी कभी मतलब किसी भी तत्व के अंदर मौजूद परमाणु संख्या को हम लोग अष्टक के हिसाब से यानी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के तौर पर उसको हम लोग सजाते हैं, ठीक है ना, तो अष्टक नियम मैं आपको देखिए अब मैं क्या बताऊं यार, साइंस में जो आपका चैप्टर है ना तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, ये पहले ही नंबर मतलब जो है ना चैप्टर में देना चाहिए, मतलब केमिस्ट्री के पहला चैप्टर वहीं रखना चाहिए तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण। ये काफ़ी बेसिक कंसेप्ट लास्ट में पढ़ना है, लेकिन फिर भी मैं बता दे रहा हूँ। अष्टक नियम आप जानते होंगे, अष्टक नियम में, अष्टक नियम में आप लोग को पढ़ना है के एल एम एन, ये कक्षा है। परमाणु, जो भी तत्वों में परमाणु विद्यमान होते हैं ना, जो भी इलेक्ट्रॉन होते हैं, उस इलेक्ट्रॉन को सजाते हैं हम लोग। पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होना जरूरी है, दूसरी कक्षा में आठ और तीसरी कक्षा में अठारह और चौथी कक्षा में बत्तीस। अगर ये अठारह के जगह आठ भी आ जाता है तो भी संतुष्ट, ये अठारह भी आ जाता है तो भी संतुष्ट, ये आठ भी आ जाता है तो भी संतुष्ट, नो प्रॉब्लम। अब आगे ट्वेल्थ क्लास में बहुत ही अच्छा तरीके से इसका डीपली अध्ययन हो जाएगा। फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि जब किसी तत्व में परमाणु यानी कितना परमाणु से मिलकर कोई तत्व बनता है, चूँकि आपको पता होना चाहिए कि हमारे किसी भी दुनिया के अंदर कोई भी पदार्थ उठा लो, निर्जीव पदार्थ, उसका सबसे छोटी और क्रियात्मक संरचनात्मक इकाई को परमाणु कहते हैं। यानी कि कोई भी पदार्थ उठा लो जो निर्जीव हो, जिसके अंदर जान नहीं होती है, ठीक है ना, तो निर्जीव का सबसे छोटी और संरचनात्मक इकाई को परमाणु कहते हैं। और परमाणु से मिलकर के क्या बनता है, अणु, अणु से मिलकर के, ठीक है ना, कंपाउंड वगैरह बन जाता है। तो देखिए परमाणु से मिलकर के अणु, अणु से मिलकर के तत्व, तत्व मिलकर के यौगिक, यौगिक मिलकर, मतलब जो भी आप सीक्वेंस पढ़े होंगे, ठीक है ना। तो मेरे कहने का मतलब यह है ना कि जो भी तत्व में, जो भी तत्व होते हैं, हाइड्रोजन से लेकर के, ठीक है ना, मान के चलिए टोटल एक सौ अठारह तत्व है, ठीक है ना। तो मान के चलिए कि अगर कोई भी तत्व को उठा लीजिए, उसमें तो परमाणु संख्या विद्यमान होते हैं, माने परमाणु संख्या उसमें होते हैं। तो जो भी तत्व जितने परमाणु संख्या से बने होते हैं ना, उस परमाणु संख्या को हम लोग कक्षावार सजाते हैं। यानी पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन को रख लेते हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन, चूंकि आपको पता होना चाहिए कि कोई भी परमाणु, ठीक है ना, तीन कणों से मिलकर बना होता है और तब जाकर के वो कंप्लीट एक एटम कहलाता है, एक परमाणु, अन्यथा वो परमाणु कहलाएगा ही नहीं। और वो परमाणु, ठीक है ना, डाल्टन ने अपने परमाणु सिद्धांत में ये बताया है कि परमाणु तीन कणों से, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये तीन कणों से मिलकर के बना होता है, ठीक है ना, तभी जाकर के वो परमाणु कहलाएगा। तो मान के चलिए कि परमाणु में कितने कण मौजूद होते हैं, तीन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है ना। ये तीन कणों से मिलकर के एक परमाणु का निर्माण होता है और यही परमाणु अणु का निर्माण करते हैं। तो हमारे कहने का मतलब कि कोई तत्व, अगर कोई तत्व सपोज मान के चलिए कि ऑक्सीजन नामक तत्व है जिसकी परमाणु संख्या आठ होती है, तो जाहिर सी बात है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है। तो मान के चलिए कि इसमें आठ प्रोटॉन होंगे और आठ इलेक्ट्रॉन होंगे और आठ न्यूट्रॉन होंगे। तो मान के चलिए कि हम इल-, इस इलेक्ट्रॉन को हम क्या करते हैं, अष्टक के हिसाब से सजाते हैं। पहली कक्षा में इसमें से निकल कर आ जाएगा दो और बचा कितना, आठ में से दो निकल गया तो कितना बचा, छः, तो छः आ जाएगा एल कक्षा में। तो जो बाहरी कक्षा में, अब इसको कक्षा में हम लोग कैसे सब सजाते हैं, तो मान के चलिए ये ऑक्सीजन है, इसकी पहली कक्षा ये हो गई, पहली कक्षा में हम लोगों ने दो इलेक्ट्रॉन को रख दिया और दूसरी कक्षा में हम लोगों ने, ठीक है ना, बचे हुए इलेक्ट्रॉन को सजा दिया, छः को बचा तो छः को हम लोग सजा दिए, ये देखिए छः इलेक्ट्रॉन सजा दिए, देखिए दो, दो चार, दो छः, छः को बच गया। तो ये जो बाहरी कक्षा में बचे हुए इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, संयोजक इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब मान के चलिए कि इस बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत थी, छः ही इलेक्ट्रॉन है। अब इसमें जाहिर सी बात है कि जोड़ घटा गुणा भाग वगैरह तो बोर्ड मास का रूल मैथमेटिक्स के टीचर्स आप पढ़े होंगे, तो आप बता दीजिए कि बाहरी कक्षा में अगर छः इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन, सॉरी मैंने आगे ही बोल दिया, बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन है, इसमें कितना इलेक्ट्रॉन और डाल दिया जाएगा तो पूरा आठ हो जाएगा। अगर आपको दिमाग में ये बात नहीं आ रही है तो आठ में से छः घटा लीजिए, या अगर आपके पास उतनी प्लस माइनस करने की अगर क्षमता है तो खुद ही उसमें जोड़ लीजिए कि कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। या तो आठ में से छः घटा दीजिए तो भी मालूम चल जाएगा कितने इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, या फिर छः में कितना जोड़ दीजिएगा तो भी मालूम चल जाएगा। तो इसमें मात्र दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। अगर दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है ना तो यही दो इलेक्ट्रॉन क्या कहलाएगा, संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहलाएगा। यहाँ पर बात है कि कार्बन, तो कार्बन की परमाणु संख्या कितनी है, छः। तो पहली कक्षा में तो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, यहाँ पर देखिए मैं बता रहा हूँ, पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, लेकिन दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन बचे। अब इसको पूरा करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, चार इलेक्ट्रॉन की, यानी कि यानी पहली कक्षा तो फुल हो गया, दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन नहीं बल्कि चार ही इलेक्ट्रॉन बच गया। क्यों? क्योंकि कार्बन की परमाणु संख्या क्या होती है, छः होती है। पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन सज गया, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। अब इसको चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, इसलिए इसका संयोजक इलेक्ट्रॉन में बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इसका संयोजक इलेक्ट्रॉन चार हो जाएंगे, और प्लस इसमें कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है ना, तो इसलिए इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन चार हो जाएंगे, ठीक है। और इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन चार होती है, इसीलिए इसको हम लोग इस कार्बन को टेट्रावैलेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, टेट्रा। अब आप कहेंगे सर टेट्रावैलेंट ये शब्द की उत्पत्ति कैसे हो गई? देखिए, अगर कार्ब कार्बन के परमाणु मान के चलिए कार्बन के पास एक परमाणु है तो मोनो, ठीक है ना। अगर मान के चलिए कि कार्बन के पास दो परमाणु है तो मोनो के पास डाई, ठीक है ना, और तीन है तो ट्राई, ठीक है ना, और चार है तो कार्बन के पास अगर चार परमाणु आ गया तो कार्बन के पास चार परमाणु क्या कराएंगे, टेट्रा। तो मोनो डाई ट्राई टेट्रा, पांच गो है तो पेंटा, तो mono di tri tetra penta hexa hepta octa nona deca. ये आप दस परमाणु पूरा जो है ना ये प्रीफिक्स अगर याद कर लेते हैं तो समझ लीजिए तो केमिस्ट्री में वावा हो जाएगा। सुनिएगा ध्यान से, अगर एक है तो मोनो, दो है तो डाई, तीन है तो ट्राई, चार है तो टेट्रा। यानी यहाँ पर टेट्रावैलेंट इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि कार्बन के पास चार परमाणु आ गए हैं, ठीक है ना। ये बात समझ में आ गई। अब सुनिए, कार्बन की प्रकृति अधातु है। एक चीज ध्यान में रखिएगा, मैं बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट के साथ आगे बढ़ रहा हूँ, उतनी जल्दीबाजी भी नहीं। अगर आपको जल्दीबाजी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप वीडियो को फास्ट कर लीजिए। अगर आपको जल्दीबाजी नहीं है तो मैं जितना अंदाज में और जितने सीक्वेंस में मैं समझा रहा हूँ आप समझिए। देखिए, अगर समय दे दीजिएगा ना तो डायरेक्ट दिमाग में फिट हो जाएगा। सुनिएगा, धातु अधातु में अंतर क्या होता है? सबसे पहला बात कि धातु की पहचान सर कैसे करेंगे, ये आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा। क्योंकि कार्बन की प्रकृति अधातु है तो ये कैसे आपने तय कर दिया? मान के चलिए कि हम याद कर लिए हैं तब तो ठीक है कि कार्बन अधातु है, सोडियम क्या है धातु है, मैग्नीशियम धातु है, ठीक है ना, क्लोरीन अधातु है। ये सर आप कैसे कह दे रहे हैं? देखिए मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, कोई भी प्रकृति में अधातु तभी होता है जिसके बाहरी कोष में, समझिएगा ध्यान से, बाहरी कोष में, ठीक है ना, चार पाँच छः सात अगर इलेक्ट्रॉन बचे, ठीक है ना, तो ये अधातु होते हैं, ठीक है ना। वो तो छोड़ो, चार को छोड़ दो, कभी कभी ये धातु के भी कैटेगरी में आ जाते हैं। पाँच छः सात, अगर बाहरी कोष में पाँच छः सात बचे, जैसे क्लोरीन की परमाणु संख्या कितनी होती है सत्रह, तो पहली कक्षा में दो हो जाएगा, दूसरी कक्षा में आठ, मान के चलिए पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में आठ, और फिर तीसरी कक्षा लगाएंगे तो तीसरी कक्षा में क्या है, आठ दो दस, सत्रह होता है ना, तो सात हो जाएंगे। बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन बच रहा है। मैंने अभी आपसे यही बोला कि अगर बाहरी कक्षा में पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन बचेगा तो समझ लेना कि वो अधातु है। क्या है? अधातु है, ठीक है। उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप सजाने की कोशिश कीजिएगा। पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन बचे बाहरी कोष में, यानी बाहरी कक्षा में अगर पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन बच जाए तो ऐसे तत्व क्या कहलाएंगे? अधातु। और जिसके बाहरी कोष में डायरेक्ट एक दो तीन इलेक्ट्रॉन बचे तो समझ लेना मेरे भाई कि वो एक धातु है। वो तत्व क्या है? धातु, उसकी प्रकृति धातु होगी। ये बातें आपको समझ में आ गई, यही चीज़ है। ये तो बच्चों वाली एक स्टेटमेंट आप याद किए ही होंगे कि धातु कठोर होता है, अधातु कठोर नहीं होता है, धातु में चमक होती है, अधातु में चमक नहीं होती है, धातु विद्युत का सुचालक होते हैं, अधातु विद्युत का सुचालक नहीं होते। ये तो आप पढ़े ही होंगे, बट इसे अंदाज़ा नहीं लगता, ये टेंथ लेवल का है, ठीक है ना, तो थोड़ा सा स्टैंडर्ड लेवल की आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। तो कार्बन की प्रकृति अधातु हो गई, क्यों हो गई? क्योंकि उसके बाहरी कोष में चार इलेक्ट्रॉन है। अब आइए बात करते हैं कार्बन की मात्रा भूपर्पटी यानी कि हमारे जो अर्थ क्रस्ट है ना, इस पर 0.2% है, लेकिन वायुमंडल में बात करें तो 0.3% है। आपके ऑब्जेक्टिव यानी क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था, पता है क्या, कि बताइए कि हमारे वायुमंडल में कार्बन की मात्रा कितनी है? 0.2%, 0.03%, 0.3%, 0.003%। तो बच्चा ने डायरेक्ट देखा था, अरे जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट, मार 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 जल्द, ऐसा नहीं होता है, 0.3% ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। इसके बावजूद भी सुनिएगा, 0.3% हमारे वायुमंडल में है, फिर भी इसके बावजूद भी कार्बन की सबसे ज़्यादा हम लोग उपभोग करते हैं, सबसे ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं, ठीक है ना। हम लोग जिंदा प्राणी है ना, हम लोग के अंदर भी कार्बन है और मरने के बाद भी उसमें कार्बन होती है, ठीक है ना। पेट्रोलियम, कोयला वगैरह ये सब जितना भी है ना, ये क्या है, ये, ये एक जैविक ईंधन है, तो कहीं ना कहीं से उसमें भी क्या है, कार्बन की मात्रा है। ये बातें आपको समझ में आ गई। अब आइए, कार्बन में आबंधन, ये तो हो गया परिचय। अब अगला जो टॉपिक है वो है कार्बन में आबंधन या सहसंयोजी आबंध। अच्छा देखिए, सहसंयोजी आबंध किसे कहते हैं, ये एक बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन बन रहा है कि सहसंयोजी आबंध किसे कहते हैं। देखिए, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी समझते हैं, जैसे मान के चलिए कि हम हैं पढ़ा रहे हैं और आप हैं कि हमसे पढ़ रहे हैं, हम दोनों के बीच कितनी अच्छी साझेदारी चल रही है और इस बीच टारगेट क्या बन रहा है कि हमारा बोर्ड एग्जाम बहुत ही अच्छे ढंग से क्लियर हो जाए। सपोज मान के चलिए कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और आप बड़े ही इत्मीनान से हमसे पढ़ भी रहे हैं, इन दोनों के बीच क्या हो रही है साझेदारी। अगर मैं पढ़ाऊँ और आप पढ़ें ही नहीं, इसका मतलब कि आप हमारा विरोध कर रहे हैं, नहीं पढ़ेंगे हम आपसे, जाइए। इसका मतलब ये हुआ कि आप हमसे कोई साझा नहीं कर रहे हैं। साझा करने का मतलब कि राय करना, ठीक है ना। तो जब भी कभी सुनिएगा, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है, ये केमिस्ट्री का रूल है कि जब भी कभी इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से साझेदारी करते हैं, यानी दोनों मिलते हैं, तो साझेदारी के बाद परमाणुओं द्वारा बनाए गए बंध, यानी अगर ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन मिल गए तो बनाए गए बंध सहसंयोजी बंध कहलाता है, सहसंयोजी आबंध कहलाता है। ये बहुत ही अच्छा डिफिनेशन है, एक लाइन में लिखा हूँ, आपको घबराने की जरूरत नहीं, अगर चाहें तो बढ़ा चढ़ा करके भी लिख सकते हैं। अब सुनिएगा, सपोज यहाँ पर मैंने ये दे दिया कार्बन, हालांकि यहाँ पर क्लोरीन भी हो सकता है, हाइड्रोजन भी हो सकता है, कोई भी तत्व हो सकता है। मैंने कार्बन इसलिए लिख दिया क्योंकि ये कार्बन नामक ये चैप्टर है, इसलिए मैंने सोचा कि कार्बन का ही उदाहरण दे दूं। सुनिएगा, कार्बन और कार्बन के बीच अगर एक आबंध रहेगा, माने एक बॉन्ड रहेगा। अच्छा, एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं जी? सुनिएगा, एक बॉन्ड में, एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे? दो बॉन्ड में चार इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। समझिएगा, दो बॉन्ड में चार इलेक्ट्रॉन, यानी एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन और थ्री बॉन्ड में, थ्री बॉन्ड में छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। समझिएगा। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन था, ये भी इलेक्ट्रॉन, तो एक एक अगर माने बॉन्ड कब बनेगा, जब एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से साझा करेगा, यानी मिलेगा। जैसे कि हम लोग जब दोस्ती करते हैं ना तो कहते हैं क्या कि हम लोग दो दोस्त हैं, भले ही दो अलग अलग शरीर दिखाई दे रहा है, भले ही दो अलग अलग जिस्म दिखाई दे रहा है, बट हम लोग दो जिस्म हैं लेकिन एक जान कहलाते हैं, यानी दो जिस्म एक जान, यानी कि सहसंयोजी आबंध, है ना। देखते हो ना, कभी हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग किसी से दोस्ती करते हैं ना तो हम लोग अपने आप को उससे अलग नहीं समझते, अरे यार तू, तू तो मेरा दोस्त है यार, तुम्हारे लिए तो जान भी हाजिर। यानी कि दिखने में भले बॉडी दो अलग दिखाई देता है, लेकिन वो दोनों एकदम एक दूसरे से एकदम कॉम्प्लेक्स रूप से चिपके हुए रहते हैं, यानी कि दो जिस्म एक जान, वो होता है साझेदारी। तो जब एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से मिल जाते हैं ना तो एक बॉन्ड का निर्माण करते हैं, एक बंध का निर्माण करते हैं जिसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है ना। अब आइए, तो एकल बंध है तो एकल आबंध कहलाएगा, अर्थात ये एल्केन कहलाएगा, इसको एल्केन कहेंगे। क्या कहेंगे? एल्केन कहेंगे। और एल्केन का सामान्य सूत्र आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है कि बताइए निम्नलिखित में से कौन एक एल्केन का सामान्य सूत्र है, तो आप ध्यान रखेंगे C N H two N plus two. इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे, फिलहाल आप C N H two N plus two याद रखिएगा। अगर आपको डबल आबंध दिखाई दे दे, दोहरा आबंध, ठीक है ना, तो समझ जाना कि वो एल्कीन है। यानी जब भी कभी, ठीक है ना, परमाणुओं के बीच डबल आबंध दिखाई दे तो समझ लेना कि यह दोहरा आबंध एल्कीन कहलाएगा, अर्थात उसका हो जाएगा, ठीक है ना, सामान्य सूत्र C N H two N, ठीक है। अब बात करते हैं त्रिआबंध। अगर त्रिआबंध है तो समझ लेना कि वो एल्काइन कहलाएगा, और जब एल्काइन कहलाएगा तो उसका सामान्य सूत्र क्या हो जाएगा एल्काइन का, C N H two N minus two. अब देखिए, इसी एल्केन से मेथेन बनता है, इसी एल्कीन से मेथेन बनता है, इसी एल्काइन से मेथाइन बनता है, है कि नहीं है? एल्काइन जो भी है। अगर अब, अब ये भी सुनिए, अभी आपके मन में बहुत सारा क्वेश्चन उपट रहा होगा, आप कहेंगे क्या सर मेथीन कैसे बन जाएगा, मेथाइन कैसे बन जाएगा, कैसे बात आप कर रहे हैं, ठीक है ना, वो सब पर चर्चा करेंगे, ठीक है ना, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब आइए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉन के साझा के द्वारा अणुओं का निर्माण होता है। अच्छा देखिए, परमाणु और अणु में क्या फर्क होता है। देखिए, परमाणु स्वतंत्र अवस्था में रह भी सकता है, नहीं भी रह सकता है, मतलब तत्व स्वतंत्र अवस्था में रह भी सकता है और नहीं भी रह सकता है। जैसे हाइड्रोजन स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है, ठीक है ना, लेकिन हीलियम स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, आर्गन स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। क्यों? क्योंकि जिसके बाहरी कोष में आठ इलेक्ट्रॉन बचेगा वो नोबल गैसेस की कैटेगरी में आते हैं, उसका अष्टक पूरा हो गया है, अब वो स्वतंत्र रहेगा, वो किसी से अभिक्रिया करने की जरूरत नहीं है। उसी तरीके से अणु जो होता है ना, अणु, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन का साझा करने के बाद उसकी अष्टक पूरा हो जाती है। अच्छा, साझेदारी क्यों की जाती है? अपने ज़रूरत को पूरा करने के लिए। अच्छा, मान के चलिए मैं आपसे राय बात क्यों करूंगा, साझेदारी का दूसरा शब्द समझ लीजिए राय बात। हम आपसे राय बात क्यों करेंगे? इसलिए कि ताकि हम और आप दोनों आदमी मिलकर के कुछ अच्छा करें, यानी हमारे और आपके बीच राय बात क्यों होगा, ताकि कुछ बेहतर करना है, ठीक है। तो राय बात समझिए, तो राय बात करने का मतलब हम भी और आप भी दोनों आदमी मिलकर के हम लोग दोनों आदमी एक मजबूत लाठी बन गए, एक मजबूत प्राणी बन गए, ठीक है ना। अब हम लोग दोनों आदमी मिलकर कोई काम को अंजाम देंगे। तो कोई भी राय बात इसीलिए करते हैं ताकि उसका माने ज़रूरत पूरा हो सके। यहाँ पर क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन यानी पर एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से साझा क्यों करता है, ताकि ये अपना इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा कर सके, वो अपना इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा कर सके, ठीक है ना। इसमें इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग होती है, ठीक है ना। सुनिएगा ध्यान से, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन रहता है, क्योंकि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक होता है। तो मान के चलिए कि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है, एक है, ठीक है ना। तो अब बाहरी कोश में तो एक ही इलेक्ट्रॉन बचा, अब इसको तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन में दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो ये क्या करेगा, दूसरे हाइड्रोजन के पास जाएगा। और याद रखिएगा, कभी भी अधातु अधातु ही मिल करके सहसंयोजी बंध बनाते हैं, मतलब आबंध बनाते हैं और एक अणु का निर्माण करते हैं। कंपाउंड और अणु में, यानी यौगिक और अणु में फर्क होता है। यौगिक का ही छोटा पार्ट अणु कहलाता है और तत्व का छोटा भाग परमाणु कहलाता है। ये बात ध्यान में रखिएगा। अब देखिए अणु का निर्माण कैसे होता है, अधातु अधातु मिलकर के अणु का निर्माण करते हैं। और याद रखिएगा अणु जो होता है ना, समझिएगा एक बात को, अणु जो होता है ना वो अधातु से मिलकर बनते हैं। और ये यकीन मानिए तो इसका पीएच मान अगर सात से कम आ जाए, ठीक है ना, ऐसा अणु का निर्माण हो जिसका पीएच मान सात से कम आ जाए तो समझ लेना कि वो अम्ल भी होता है। तो खैर मैं उतना दूर नहीं जाना चाहता हूँ, फिलहाल अभी यहाँ पर समझिएगा। यहाँ देखिए हाइड्रोजन, इसके पास बेचारे के पास एगो इलेक्ट्रॉन और ये एगो हाइड्रोजन है, तो ये क्या कोनो दूसरा थोड़ी है, इसका भी तो नेचर उसी तरह होगा, इसके पास भी बेचारा के पास एगो हाइड्रोजन। अब ये किया का, देखिएगा यहीं पर ये चीज़ दिखाया हूँ, ये हाइड्रोजनवा के पास बेचारा एगो इलेक्ट्रॉन और ये हाइड्रोजनवा के पास बेचारा एगो इलेक्ट्रॉन। ये कह रहा है क्या, ए देना दो यार मेरे को एक इलेक्ट्रॉन ताकि मेरा पूरा हो जाए। ये हाइड्रोजन कह रहा है तू भी मेरे को देना दे, मेरा भी पूरा हो जाए, तुमको ज़रूरत है मेरे को भी ज़रूरत है। एक काम करते हैं यार, एक सबसे अच्छा आइडिया है कि हम लोग दोनों आदमी साझेदारी कर लें, इलेक्ट्रॉनों का शेयरिंग कर लें, इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी कर लें। कैसे कर लें? ऐसा करते हैं कि तुम अपना हाथ दे, मैं अपना हाथ, और दोनों हाथ मिला लेते हैं। देखते हैं ना, एक लड़का और एक लड़की दोनों हाथ मिलाते हैं तो क्या हो जाते हैं, एक दोस्त बन जाते हैं। एक लड़का और एक लड़की मंडप में घूमते हैं तो मान के चलिए कि लड़की का आंचल और लड़का का जो वो शेरवानी पर पहना रहता है ना दुपट्टा, वो दोनों को बांध दिया जाता है, पंडित जी बांध देते हैं और हाथों लेकर के मतलब गोल गोल घुमाते हैं। जानते हैं क्या होता है, उन दोनों को एक रिश्ता को मतलब वहाँ पर कायम किया जाता है, यानी कि वो लोग हो गए दूल्हा दुल्हन, ठीक है ना। अब कुल मिला जुला करके वहाँ पर क्या बना, एक रिश्ता बना, एक हस्बैंड वाइफ का रिश्ता बना, ठीक है ना। तो मेरे कहने का मतलब यह है ना कि ये क्या करता है ना, एक हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन के पास जाता है और कहता है कि यार मेरे को ना एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। वो बोलता है मेरे को भी तो एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। ठीक है, तो ऐसा करते हैं, तू अपना इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ा, मैं अपना इलेक्ट्रॉन, दोनों आदमी मिल जाते हैं, दोनों आदमी की ज़रूरत पूरा हो जाएगी। यानी कि ये कहता है कि चलो मैं तुम्हारे पास आ गया और ये कहता है चलो मैं भी तुम्हारे पास आ गया। इस तरीक़ा से ये लोग क्या होते हैं ना, दो जिस्म एक जान बन जाता है। ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिल जाते हैं, देख रहे हैं ना, ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिल करके एच टू का निर्माण करते हैं, अर्थात ये एक अणु बन गया। क्या बन गया? अणु बन गया।
समझ में आ रहा है? अब ये स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। क्या स्वतंत्र? अब इसको अभिक्रिया करने की जरूरत नहीं है। अब सुनिएगा ध्यान से, क्लोरीन के साथ भी कुछ इसी तरीके से घटना होती है। अच्छा देखिए, ये जो H2 बना ना अणु, इसको हम क्या कहेंगे? हाइड्रोजन के पास दो परमाणु है ना, इसलिए हम कहेंगे द्विपरमाणविक अणु। क्या कहेंगे? द्विपरमाणविक अणु। अब सुनिएगा, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सत्रह होता है, तो दो आठ दस सात सत्रह, तो बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? सात। अब इसको तो एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है कि नहीं, जैसे कि मैंने अष्टक के नियम यहाँ पर समझाया, बताया ना कि देखिए पहली कक्षा तो दो से फुल हो गया, बाहरी कक्षा डायरेक्ट मैं यहाँ पर दिखा दिया हूँ, तो बाहरी कक्षा में सात एक इलेक्ट्रॉन है। अब इसमें एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तब जाकर के ये आठ पूरा हो जाएगा, यानी ये स्वतंत्र हो जाएगा। अब ये क्लोरीन के पास जाता है, भाई जाहिर सी बात है, ठीक है ना, कि देखो यूनिटी अब हम सभी में हो गया है, तो ये तत्व में भी यूनिटी होती है, समझिएगा। अगर स्टूडेंट एक यूनिटी बना सकता है, सारा ईंट का मालिक एक यूनिटी बना सकता है, सारा ड्राइवर एक जगह हो सकता है, सारा खलासी एक जगह हो सकता है, सारा जो है ना डॉक्टर एक जगह हो सकता है, सारा कर्मचारी एक जगह हो सकता है, तो बेचारा ये सारा मतलब मान के चलो जितने भी अधात्विक तत्व है वो एक जगह नहीं हो सकते हैं, सारा धात्विक तत्व एक एक जगह नहीं हो सकते हैं। जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, जितना इलेक्ट्रॉन ऐसे तत्व जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है वो सब एक जगह नहीं हो सकते हैं, और जिसके पास बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है वो एक एक इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता रखता है वो अलग नहीं हो सकते, सबके अंदर यूनिटी हो सकती है। यहाँ पर देखिए, ये क्लोरीन किसी धातु के पास नहीं जाता, ये कहता है कि मैं भी जा रहा हूं अपने ही जाति के आदमी के पास, अगर मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी हो सकती है तो जाहिर सी बात है कि वो भी क्लोरीन होगा जिसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी। चलते हैं क्लोरीन के पास, ये जाता है क्लोरीन, ए क्लोरीन सुनो ना यार, मेरे को ना एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, मेरे पास सात ही इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन दे देता ना मेरा आठ गो इलेक्ट्रॉन पूरा हो जाता, अर्थात मेरा अष्टक पूरा हो जाता और मैं तो बिल्कुल स्वतंत्र हो जाता। बोला अच्छा ये बात है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, मेरे को भी एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत, तुम भी दे देता मैं भी स्वतंत्र हो जाता, जो प्रॉब्लम तुम्हारे साथ वो प्रॉब्लम मेरे साथ, यानी कि my problem is your problem, your problem is my problem, same same problem, ठीक है। अब ये करता क्या है, कहता है एक काम करते हैं, चलो यार जिस तरीके से हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिल करके एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके अपना एच टू अणु निर्माण कर दिया, एक अणु का निर्माण कर दिया, वो लोग अपना साझेदारी करके अपना यूनिटी बना सकता है, तो हम क्लोरीन यार हाइड्रोजन के पास क्यों जाएंगे? हम मानते हैं कि वो हम हम ही लोगों के अधातु की कैटेगरी में आता है, बट हम हाइड्रोजन के पास क्यों जाएंगे? नहीं जाएंगे यार, तुम ही दे दो ना, चलो हम लोग भी साझेदारी कर लेते हैं, उसे देखा देखी, हाँ कोई बात नहीं, चलो कर लेते हैं। ये क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, तो ये भी कहा चलो मेरा एक इलेक्ट्रॉन तुम भी रख लो। ये दोनों आदमी साझेदारी कर लिया, हाथ मिला लिया, दोनों आदमी का देख रहा है ना, एक एक एगो कैंसिल हुआ, एगो पैचअप हुआ, माने दोनों आदमी के बीच पैचअप हुआ, दो जिसमें एक जान बन गया, सी एल टू का निर्माण हो गया, एक अणु का निर्माण हो गया। इसी तरीका से जितने भी अधात्विक तत्व हैं, एक अधातु दूसरे अधातु के साथ, ठीक है ना, आबंध बना करके, ठीक है ना, चाहे सिंगल चाहे एकल चाहे सिंगल चाहे ट्रिपल, ये बना करके क्या करते हैं, अपना एक अणु का निर्माण करते हैं। यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन का पास डबल आबंध बना है। अब आपके दिमाग थोड़ा सा चक्रिया रहा होगा कि ये डबल आबंध क्यों बन गया सर, यहाँ सिंगल सिंगल तो समझ में आ गया, अब डबल आबंध हुआ कैसे समझ में आ गया? मैं बता रहा हूँ, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। सुनिएगा, देखिए ये जो डबल आबंध बना है ना, इसके पीछे एक कहानी है। क्या कहानी है सुनिएगा, यहाँ पर देखिएगा, यहीं पर मैं समझा रहा हूँ, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है कितना, आठ ना। देखिए hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, चलिए आठ होता है, आठ होता है। तो पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में छः, समझिएगा। तो जब छः इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में बचे, यानी संयोजक इलेक्ट्रॉन छः और संयोजकता कितना हो गए, दो, तो जाहिर सी बात है इसको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। तो बाहरी कक्षा में कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, छः को हुआ कि नहीं हुआ, तो छः को हो गया। अब ये जो ऑक्सीजन है ना, इसको दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, तो ये कहेगा कि अब हम दूसरे के पास क्यों जाएंगे, हम क्यों जाएंगे हाइड्रोजन के पास, क्यों जाएंगे क्लोरीन के पास, ये तो बेचारा अपना यूनिटी बना लिया, ये लोग अपना दोस्त दोस्ताइन बन गया। यार मैं भी किसी ऑक्सीजन के पास जाता हूँ या जाती हूँ, देखो अब ये अधातु है ना, इसको जाती हूँ ही समझो, जाता हूँ मत समझो, प्लस वाला मेल समझो और <laughs> माइनस वाले को फीमेल समझो। अब ये ऑक्सीजन कहती है कि मैं भी जा रही हूँ किसी ऑक्सीजन के पास, ठीक है ना, और जाने के पास कहेंगे ए ऑक्सीजन सुनो ना, मेरे को ना दो इलेक्ट्रॉन दे दो। ये कहेगा क्या चाहिए, ये जो है ना, ये कहेगी ऑक्सीजन दूसरे ऑक्सीजन से जाकर कहेगी ए ऑक्सीजन सुनो ना, मेरे को ना दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। ऑक्सीजन कहेगी कोई बात नहीं है, मेरे को भी दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। जो किस्सा हाइड्रोजन के बीच हुई, जो किस्सा क्लोरीन के बीच हुई, वही किस्सा हम लोग भी कर लेते हैं, चलो साझेदारी कर लेते हैं ना, तुम हमको परमानेंट दे सकते हैं ना तुम हमको, ना हम तुम्हें परमानेंट दे सकते हैं। एक काम करते हैं, साझेदारी कर लेते हैं, जब तुम्हें ज़रूरत है तुम ले लो, जब हमें ज़रूरत है हम तुम्हारे इलेक्ट्रॉन यूज़ करेंगे, तुम अपना दो इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ा दो, मैं अपना दो इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ा देता हूँ। चलो भाई, दो इलेक्ट्रॉन जैसे ही आगे बढ़ाया कि यहाँ पर क्या हुआ, दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई, अर्थात डबल बॉन्ड बना। अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बना कि नहीं बना, यहाँ पर देख लीजिए कि यहाँ पर क्या हुआ, दो इलेक्ट्रॉन जो है ना इसको दे दिया और ये दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया, यानी कि दोनों चीज़ें एक सीम एक ही जगह दिखाया जा रहा है। और ये भी अगर दो दे दिया है तो दो इलेक्ट्रॉन ये ग्रहण किया है, तो इसलिए दोनों आदमी दो जिस्म एक जान बन गए, अर्थात O2 का निर्माण हो गया। जब भी कभी O2 का निर्माण होता है तो उसके पहले डबल आबंध का सहसंयोजी आबंध बनता है, ठीक है ना, यानी कि O2 ऐसे ही नहीं बन जाता है, उसके पीछे दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है, तभी जाकर के ऑक्सीजन का निर्माण होता है। ये बातें समझ में आ गई। यहाँ पर देखिए अब नाइट्रोजन के साथ क्या किस्सा हो रहा है, नाइट्रोजन को भी समझ लीजिए, ताकि यहाँ पर तीसरा जो है ना थ्री बॉन्ड कैसे बनता है, ट्रिपल बॉन्ड कैसे बनता है, ये भी क्लियर हो जाएगा। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, चलिए काउंट करते हैं। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, एक मिनट सुनिए सुनिए, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, देख रहे हैं ना सात होता है ना। आइए नाइट्रोजन का होता है सात, तो दो और पाँच लो, पहली कक्षा तो पूरा हो गया, दूसरी कक्षा में पांच ही इलेक्ट्रॉन, जाहिर सी बात है आठ में से पांच घटाएंगे तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी, यानी तीन गो इलेक्ट्रॉन मिल जाता ना, तीन गो इलेक्ट्रॉन मिल जाता ना, तो ये आठ को अपना पूरा कर लेता और बेचारा नाइट्रोजन स्वतंत्र हो जाता। नाइट्रोजन जाएगा धातु के पास, नहीं मार के दो थाप लगाएगा भाग जाएगा, बोलेगा तू आता है मेरे पास मांगने के लिए, गधा कहीं क्या, ठीक है ना। नाइट्रोजन क्या कहेगी, कहेगी कि जाती हूँ मैं अपने नाइट्रोजन पड़ोसी के पास और जाकर कहूँगी ये नाइट्रोजन देना तो मेरे को तीन इलेक्ट्रॉन, वो लेगी मेरे को भी तो तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। कोई बात नहीं, किस्सा वहीं चलेगा जो ऑक्सीजन के साथ चला, किस्सा वहीं चलेगा जो क्लोरीन के साथ चला, किस्सा वहीं चलेगा जो हाइड्रोजन के साथ चलेगा, तो किस्सा क्यों नहीं हो, वही किस्सा को अपना लिया जाए नाइट्रोजन के साथ। नाइट्रोजन के साथ तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होनी है, तो यहाँ पर देखिए तीन गो बॉन्ड बन गया। और ये क्या की कि पाँच गो इलेक्ट्रॉन में तीन गो इलेक्ट्रॉन अगर जुड़ा तो आठ अष्टक उसका पूरा हो गया कि नहीं हो गया। तो यहाँ पर देखिए तीन गो इलेक्ट्रॉन ये दे दी और ये तीन इलेक्ट्रॉन इसको ग्रहण कर ली, इसलिए इसको एक ही जगह दिखाया गया। एक नाइट्रोजन के पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये भी अगर इसके साथ काउंट कर रही तो ये अगर दे दी है तो ये भी तीन इलेक्ट्रॉन मौजूद हो गया, तो इसका भी नाइट्रोजन आठ अष्टक पूरा हो गया। कुल मिला जुला करके यहाँ पर भी दो जिसमें एक जान बन गए, एन टू का निर्माण हो गया। कहानी ये है कि नाइट्रोजन का तो निर्माण हो गया, नाइट्रोजन गैस का तो निर्माण हो गया, लेकिन ये N2 का फॉर्मेशन कैसे हुआ? ट्रिपल आबंड के फलस्वरूप, यानी ट्रिपल बॉन्ड के फलस्वरूप N2 अणु का निर्माण हुआ, यानी द्विपरमाणुक नाइट्रोजन अणु का निर्माण तभी हुआ जब उसके पहले ट्रिपल आबंड बना। तो आई होप कि यहाँ तक बहुत अच्छे ढंग से समझ गए होंगे। अब बात करते हैं कि इसी तरीके से सहसंयोजी आबंध के द्वारा बहुत सारे अणुओं का निर्माण होता है, जैसे कि जल। देख रहे हैं, हाइड्रोजन के दो ऑक्सीजन के एक भाग मिल करके जल अणु का निर्माण हो जाता है। ये एक अणु कहलाएगा। क्यों कहलाएगा? क्योंकि देखिए ये भी अधातु, ये भी अधातु, भले जात अलग है लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके क्या किया, जल के अणु का निर्माण कर दिया। Ammonia N H three, N H three, देखना नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिल करके क्या कर दिया, अमोनिया का निर्माण कर दिया। लेकिन नाइट्रोजन एक पीस है और हाइड्रोजन तीन पीस है। अब ये क्या कहलाएगा, तीन एक चार, चतुर्थ परमाणविक अणु कहलाएंगे। ये क्या कहलाएंगे, चतुर्थ परमाणविक अणु। अब यहाँ पर देखिए ये हाइड्रोजन दो पीस है, ऑक्सीजन एक पीस है ना, तो त्रिपरमाणविक अणु कहलाएगा। जल क्या है, त्रिपरमाणविक अणु। अमोनिया क्या है, चतुर्थ परमाणविक अणु। अब आइए मीथेन का सी एच फोर होता है ना, सी एच फोर, ये क्या हो जाएगा, ये कार्बन का एक, हाइड्रोजन का चार, तो चार एक पाँच, पाँच परमाणविक अणु कहलाएगा। इसी तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड को देख लीजिए, सी ओ टू, देख रहे हैं ना, ये भी अधातु, ये भी अधातु, ठीक है ना, सी एच फोर ये भी अधातु, ये भी अधातु, कार्बन हाइड्रोजन दोनों अधातु है। तो देखिए आप ध्यान दीजिएगा जो मैंने बात बोला वो सही हो रहा है कि नहीं, कि जितने भी अणु बनते हैं ना ये अधातु के ही कैटेगरी में रहने वाले तत्व ही मिलकर के अणु का निर्माण करते हैं। यहाँ पर देखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड है ना, तो कार्बन अधातु, ऑक्सीजन अधातु, ऑक्सीजन दो पीस, कार्बन एक पीस, त्रिपरमाणविक कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, एक अणु बन गया। तो आई होप कि यहाँ तक बहुत ही अच्छे ढंग से समझ में आया होगा। तो चलिए बिना देर किए यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट और उसके बाद से फिर नेक्स्ट टॉपिक को समझ लेते हैं। तो चलिए बिना देर किए अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक कार्बन की बहुमुखी प्रकृति को समझते हैं। बहुमुखी का मतलब समझते हैं जिसके बहुत सारे चेहरे होते हैं, मतलब कार्बन है लेकिन कार्बन अपने कितने चेहरों में दिखाई देते हैं उसी को बहुमुखी कार्बन यौगिक कहलाता है। ठीक है, आइए यहाँ पर देखते हैं कार्बन की बहुमुखी प्रकृति। बहुमुखी का मतलब तो आप समझ ही गए। यहाँ देखिए सबसे पहला बात, ये अपना बहुमुख यानी बहुत सारे मुख बनाने के पीछे कारण क्या है, दो विशिष्ट गुण है जिसके कारण वो बहुत सारे अपने चेहरे बना लेते हैं। पहला ये है, देखिएगा सुनिएगा, कार्बन का दो विशिष्ट गुण। पहला ये है कि वो उसकी संयोजकता चार है, इसलिए वो टेट्रावैलेंट कहलाता है। टेट्रावैलेंट होने के कारण वो अपने आप में न जाने कई अलग अधातु अधात्विक तत्वों को जोड़ करके एक कहीं ना कहीं से कंपाउंड का निर्माण करते हैं, अलग अलग कंपाउंड का निर्माण करते हैं। जाहिर सी बात है कि कार्बन की एटॉमिक नंबर कितने होते हैं? छः। तो कार्बन के एटॉमिक नंबर अगर छः होते हैं, ज़रा ध्यान दीजिएगा, तो छः होते हैं तो पहली कक्षा में दो और दूसरी कक्षा में चार, तो बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन बचे? चार। तो बाहरी कोष में अगर चार इलेक्ट्रॉन बचे तो यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन दिखाएंगे कि नहीं दिखाएंगे? अब चार इलेक्ट्रॉन दिखाएंगे तो चार इलेक्ट्रॉन बचने के कारण, चार संयोजक इलेक्ट्रॉन होने के कारण इसे हम टेट्रावैलेंट कहते हैं, ठीक है ना। कार्बन को टेट्रावैलेंट क्योंकि इसके पास चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता है। अब सुनिएगा, ये चार गो मुंह खुला हुआ है, ये चरमुहा है, समझिएगा पहले बात को। ये चतुसंयोजकता है, यानी कि इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन भी चार है, इसलिए इसको हम चतुसंयोजकता भी कहते हैं, अर्थात इसे टेट्रावैलेंट भी कहते हैं। कार्बन के चार वैलेंस और वैलेंस इलेक्ट्रॉन होने के कारण ये चार अलग अलग किस्म के अधात्विक तत्वों को जोड़ करके अलग अलग चेहरे अपना दिखाते हैं, ठीक है। जैसे सपोज मान के चलो, कोई जरूरी नहीं कि सिर्फ हाइड्रोजन को ही जोड़ेगा, चाहेगा तो क्लोरीन को भी जोड़ सकता है, ठीक है ना, क्लोरीन को भी जोड़ सकता है, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हाइड्रोजन को जोड़ेगा, क्लोरीन को भी जोड़ सकता है, फ्लोरीन को भी जोड़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। चेहरे अलग अलग बना सकते हैं, एक बार हाइड्रोजन को जोड़कर चेहरा बनाएगा, एक बार हाइड्रो क्लोरीन को जोड़कर चेहरा बनाएगा, एक बार फ्लोरीन को। जिसके साथ माने जिसका वैलेंसी इलेक्ट्रॉन एक बच रहा है ना, उसको ये अपने में जोड़ करके बना सकता है। और पहले तो ये चार किस्म के पहले बनाएगा, ठीक है। तो ये हो गया एक पहला विशिष्ट गुण। दूसरा विशिष्ट गुण ये है कि वो कैटेशन का निर्माण करता है, सिंकरण का निर्माण करता है। और कैटेशन का निर्माण करके अब तक, ठीक है ना, ये कार्बन यानी ये दो विशिष्ट गुण रखता है। देखिए, हर किसी के पास अपना एक प्लस पॉइंट होता है जिससे इंसान आगे बढ़ता है। अगर मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना, तो अगर मैं पढ़ा रहा हूँ तो मेरे अंदर एक प्लस पॉइंट ये है कि मैं समझाने की क्षमता रख रहा हूँ, ठीक है ना। अगर हो सकता है कि इसमें कोई कमी हो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे कि सर थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन कीजिए बढ़िया से, और भी कुछ उदाहरण दीजिए। तो मैं सोचूंगा कि इसका मतलब मैं बहुत कम उदाहरण दे रहा हूँ, तो मैं और क्या करूँगा, आप लोग मेरे प्लस पॉइंट बन जाएंगे। आप थोड़ा देर के लिए मेरे आप प्लस पॉइंट बन जाएंगे। आप हमको माने मान के चलिए थोड़ा बहुत एडवाइस देंगे, सलाह देंगे, सर थोड़ा सा और दो चार किस्म के एग्जाम्पल देते हैं ना, मज़ा आ जाता। हालांकि आप ठीक समझा रहे हैं, लेकिन और एग्जाम्पल देते हैं। समझिएगा इस बात को, हर इंसान को आगे बढ़ने के लिए, तो आप मान के चलिए कि हमको जो कुछ भी सलाह देंगे हमको आगे बढ़ने के लिए ही सलाह देंगे कि सर थोड़ा सा और एग्जाम्पल दीजिए, तो हम वो एग्जाम्पल को अपना करके या और भी बहुत सारे एग्जाम्पल रिसर्च करके और आपको जब समझाएंगे तो हम क्या करेंगे, धीरे धीरे और मेरा वीडियोस आगे जाएगा और एक हम अच्छे लेवल तक जाएंगे। तो कुल मिला जुला कर हर इंसान अपने प्लस पॉइंट के कारण वो आगे बढ़ता है। कार्बन के पास भी अपना बहुमुखी प्रकृति दिखाने के लिए, अपना बहुत सारे चेहरा बहुमुखी दिखाने के लिए, पता है इसके पास दो प्लस पॉइंट है, दो विशिष्ट गुण है। क्या है? एक तो है संयोजकता, जिसके चार मुंह खुले हुए हैं, ये टेट्रावैलेंट हो, टेट्रावैलेंट होने के कारण ही ये क्या है कि अपने चारों ओर, ठीक है ना, अपने ये चारों ओर क्या कर सकता है, चार किस्म के अधात्विक तत्वों को जोड़ करके चार को चेहरा बना सकता है। पहले ही यहीं पर हो गया साबित। दूसरा विशिष्ट गुण यह है कि वो केटेशन का निर्माण करता है। इन्हीं दो कारण, इन्हीं दो प्लस पॉइंट के कारण पता है अब तक ये जो कार्बन है ना, अब तक कार्बन के 30 लाख से भी ज़्यादा यौगिक बन चुके हैं। 30 लाख से भी ज़्यादा, 30 लाख कम नहीं होते हैं, सोचिएगा। 30 लाख लोगों को यहाँ पर अगर खड़ा करा दिया जाए तो मतलब उसको कंट्रोल करना बहुत अपने से परे हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर सुनिएगा, श्रृंखलन, थोड़ा सा श्रृंखलन का डिफिनेशन इसलिए लिख दिया ना कि ताकि समझने में काफ़ी आसानी होगी। सुनिएगा, श्रृंखलन कार्बन के द्वारा कार्बन के ही दूसरे परमाणुओं के साथ, कार्बन के द्वारा कार्बन के ही, ठीक है ना, दूसरे परमाणुओं के साथ सह संयोजी बंध बनाकर श्रृंखला का निर्माण ही श्रृंखलन कहलाता है। यानी कार्बन जो है ना, या तो कार्बन कार्बन के साथ बनाए या किसी दूसरे तत्व के साथ बनाए, ठीक है ना। यानी कार्बन, सुनिए, कार्बन के द्वारा कार्बन के ही दूसरे परमाणुओं के साथ सहसंयोजी बंध बनाकर, यानी कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजी बंध बनाकर एक कटेशन का निर्माण करता है। एक कार्बन दूसरे कार्बन से जुड़ा, फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरीके से हजार कार्बन जुड़ करके अलग अलग किस्म के, ठीक है ना, क्या किए हैं, एक कंपाउंड का निर्माण किए हैं, है ना। तो इसे हम क्या कहते हैं, श्रृंखलन कहते हैं, ठीक है ना। यानी ये एक सीढ़ी क्या हो गया, ये एक केटेशन हो गया, ये एक सीढ़ी हो गया है, ठीक है ना। मान के चलिए आप हमसे जुड़े हैं, आपसे कोई और जुड़ा है, इस तरीके से मान के चलिए हम लोग, मान के चलिए कि हम, आप मेरे सब्सक्राइबर हो, मेरे व्यूअर हो, मैंने वीडियो अपलोड किया, आपने क्या किया कि आप हमारे साथ जुड़े हैं तो आप दो चार और नए लोगों के पास ये वीडियो शेयर कर दिए। वो क्या किया कि वो उसके भी कोई दोस्त होंगे जो वो अपने दोस्त के पास भेजेंगे। इस तरीके से एक दोस्त दूसरे दोस्त से जुड़ करके चारों तरफ वीडियो फैल जाता है। समझ रहे हैं मेरी बात को? फिर से point should be noted. Suppose मान के चलिए कि श्रृंखलन का निर्माण कैसे होता है। श्रृंखलन का एक उदाहरण है। सपोज मान के चलिए आप हमसे जुड़े हुए हैं, सबसे पहला कि आप हमसे जुड़े हुए हैं, आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं। वीडियो को देखने के बाद आपने लाइक किया, कमेंट किया और कहा सर बहुत अच्छा लगा। और मैंने वीडियो में बोला हूँ कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मान के चलिए कि आपके तो दोस्त होंगे नहीं, यू आर नॉट सिंगल, कहीं ना कहीं से दोस्त होंगे। अगर नहीं दोस्त हैं तो खैर कोई बात ही नहीं, लेकिन दोस्त तो ज़रूर होंगे। दोस्त नहीं होंगे तो भाई और कोई पढ़ने वाला होगा, पड़ोसी होगा पढ़ने वाला, जिसे बनता होगा वो दोस्त नहीं होगा, भाई पटीदार चाचा चाची का जो भी लड़का होगा वो होगा। तो कहीं ना कहीं से आपसे कोई बंदा जुड़ा होगा। तो मान के चलिए दोस्त हो, चाहे आपके भाई के रूप में हो, चाहे आपके भतीजा के रूप में, वो जुड़ा हुआ है। तो क्या हुआ, समझिएगा ध्यान से, आप हमसे जुड़े, आपसे कोई और जुड़ा है, आप हमारा वीडियो देखें, आप हमारे इस वीडियो को अपने दोस्त या अपने चचेरे भाई या फिर किसी दोस्त अहबाब के पास भेजें। वो क्या किया कि उसका भी कोई उससे दो चार लोग जुड़े होंगे, वो क्या किया दो चार लोगों को शेयर कर दिया, वो दो चार लोग किसी और दो चार लोग से जुड़े होंगे, वो दो चार के पास शेयर कर दिया। इस तरीके से पूरा जो है ना ब्रह्मांड में हमारा पूरा वीडियो जो है ना जो है ना पूरा फैल गया, इस पूरी दुनिया में वीडियो फैल गया। ये क्या है? ये एक श्रृंखलन है, ये एक कैटेशन है। इसी तरीके से कार्बन जो है ना अपना कार्बन कार्बन के बीच जो है ना श्रृंखला बना के, चेन बना करके अपना बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, कार्बन यौगिक का निर्माण कर लिया है। सुनिएगा ध्यान से, तो ये हो गया। अब सुनिए, सबसे पहला बात कि हाइड्रोजन जो है ना, हाइड्रोजन कार्बन के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोकार्बन का निर्माण करता है। कार्बन हाइड्रोजन आपस में मिलकर के, हाइड्रोजन और कार्बन आपस में मिलकर के क्या करते हैं भाई, ये कहीं ना कहीं से हाइड्रोकार्बन का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? हाइड्रोकार्बन का। अब सुनिएगा ध्यान से, ये यहां तक क्लियर हो गई। अब आगे थोड़ा सा स्टेप बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे, हालांकि हाइड्रोकार्बन के हम लोग बहुत सारे, ठीक है ना, कैटेशन को और उसके यौगिक को हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पहले समझ लीजिए, संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, यानी एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है और एक असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। भाई दोनों में अंतर क्या है, संतृप्त में और असंतृप्त में क्या है, सुनिएगा ध्यान से। एक तो बात समझ में आ गई कि हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, यानी हाइड्रोजन और कार्बन के सम्मिश्रण से बने अणु हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, ठीक है ना। तो ये तो बात समझ में आ गई, लेकिन संतृप्त असंतृप्त सर समझ में नहीं आया। संतृप्त उसे कहते हैं, मान के चलिए दो प्रकार के लिक्विड है, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। पहला लिक्विड जो थोड़ा गाढ़ा है और दूसरा लिक्विड जो थोड़ा सा कम गाढ़ा है। तो जो ज़्यादा गाढ़ा है वो संतृप्त हो गया, जो कम गाढ़ा है वो असंतृप्त हो गया, जो उससे भी कम गाढ़ा है यानी पंचुछुर टाइप के, वो असंतृप्त में ही एक और माने दो भाग बन गया, यानी कि भाई मान के चलिए है गाढ़ा है, ठीक है ना, तो ये गाढ़ा हो गया, क्या चीज़ माने तनी गाढ़ा है, ले ही ले ही मान के चलिए संतृप्त हो गया, और मान के चलिए कि थोड़ा सा माने गाढ़ा से कम हो गया तो वो असंतृप्त में आ गया, ठीक है ना। सपोज मान के चलिए कि अगर आटा का लेई बना रहे हैं तो वो हो गया आपका संतृप्त, और उसमें थोड़ा सा पानी और मिला दिए, बिल्कुल पंचोछू टाइप का हो गया तो वो हो गया असंतृप्त, ठीक है। और बिल्कुल और पानी मिला करके पूरा पानी कर दिए, पूरा पानी पानी कर दिए, ज़्यादा पानी की मात्रा हो गई और आटा की मात्रा कम हो गई, तो वो हो गए असंतृप्त का दूसरा पार्ट, ठीक है। ये बातें समझ में आ गई। अब सुनिएगा ध्यान से, संतृप्त असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के बारे में समझिएगा। संतृप्त में केवल एक बंध होता है, ये भी एक ट्रिक है और लॉजिक है जिसे आप समझ सकते हैं। हमने तो अभी तक यही समझा है कि गाढ़ा है वो संतृप्त है, जो गाढ़ा नहीं है वो असंतृप्त है, जो उससे भी कम गाढ़ा है वो बिल्कुल असंतृप्त का दूसरा पार्ट हो गया, यानी कि संतृप्त में एक पार्ट, असंतृप्त में दो, ठीक है। अब तो एक और लॉजिक और ट्रिक सामने आ गया कि संतृप्त में केवल एक बंध होता है, अर्थात उसे हम लोग एकल बंध कहते हैं, जैसे कि अभी थोड़ा देर पहले यही मैं समझाया आपको, तब जाकर के ये दूसरा टॉपिक मैं समझा रहा हूँ। एल्केन से आप चित परिचित है ऑलरेडी, समझिएगा, केवल एक बंध रहेगा तो एल्केन होगा, अर्थात उसका सामान्य सूत्र क्या होगा, C N H two N plus two, जहां एन बराबर कार्बन की परमाणु संख्या, कार्बन की परमाणु संख्या, ये ध्यान में रखिएगा, तब आगे देखिए धीरे धीरे समझ समझेंगे। सुनिएगा, C N H two N plus two केवल एक बंध वाले एल्केन कहलाएंगे और इसका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है, जहां एन बराबर कार्बन की परमाणु संख्या। और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में क्या होगा, ये एक ऐसा हाइड्रोकार्बन यौगिक होता है जिसमें द्वि और त्रि दोनों किस्म के जो है ना बंध बनते हैं, यानी कि डबल भी बनेगा और ट्रिपल भी बनेगा। तो ये भी असंतृप्त, ये भी असंतृप्त, लेकिन जो सिंगल बॉन्ड बनेगा ये सिर्फ संतृप्त कहलाएगा। अब जो डबल बॉन्ड बनेगा उसको एल्केन वाला असंतृप्त कहेंगे और जो ट्रिपल बॉन्ड बनेगा उसको C N H two N minus two यानी एल्कीन वाला असंतृप्त कहेंगे। ये बातें समझ में आ गई। अब सुनिएगा ध्यान से। अब आपसे पूछेगा संतृप्त हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, तो एक ऐसा हाइड्रोजन और कार्बन का एक ऐसा समूह, या एक ऐसे भी आप कह सकते हैं कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, यानी कि एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें एकल बंध बने यानी एकल आबंध बने, उसे हम लोग क्या कहते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं भाई, तो कह सकते हैं कि एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें द्वि और त्रि आबंध बने उसे हम लोग क्या कहेंगे, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहेंगे। Is it clear? अब से भाई अब देखिएगा आगे। अब ये चीज़ें जब समझ में आ गई तो थोड़ा देर के लिए यहाँ पर समझिए बात को ध्यान से, मैं इसी को आगे बढ़ाऊंगा। फिलहाल आप क्या करेंगे, एक छोटा सा पहाड़ा है, मतलब इसको हम पहाड़ा अपने भाषा में कह रहे हैं, इसको याद कर लेना है। अगर कार्बन एगो दिखाई दे, किसी भी कंपाउंड में कार्बन अगर एगो दिखाई दे, चाहे रासायनिक सूत्र में या संरचनात्मक सूत्र में, अगर एक कार्बन दिखाई दे तो समझ लेना उसको आप कहेंगे कार्बन। देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ कार्बन, इसी पहाड़ा को याद कर लेना है। नंबर ऑफ कार्बन एक तो कहलाएगा मेथ, नंबर ऑफ कार्बन दो तो कहलाएगा एथ। समझिएगा, बस इसी को याद करना है। नंबर ऑफ कार्बन तीन तो कहलाएगा प्रोप, नंबर ऑफ कार्बन चार तो कहलाएगा ब्यूट, नंबर ऑफ कार्बन पाँच तो कहलाएगा पेंट। इस तरीके से नंबर ऑफ कार्बन छः तो कहलाएगा हेक्स, नंबर ऑफ कार्बन सात तो कहलाएगा हेप्ट, अगर आठ गो कार्बन है तो ऑक्ट, नौ गो कार्बन है तो नॉन, और दस गो कार्बन है तो डेक। अब आप कहेंगे सर ये तो ठीक है, हम याद कर लेंगे, ठीक है ना, meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec, ये याद कर लेंगे सर, इसको आप चिंता मत कीजिए। अब आगे बताइए क्या खाने वाला है, मैं बता रहा हूँ, सुनिएगा। सपोज मान के चलो कि हमको एल्केन का सामान्य सूत्र के द्वारा किसी कार्बन का हाइड्रोकार्बन यौगिक बनाना है, तो कैसे करेंगे। सबसे पहले कार्बन की संख्या, इफ कार्बन की संख्या, कार्बन की संख्या एक है तो हम क्या करेंगे, C N H two N, ठीक है ना, सुनिएगा ध्यान से, C N H two N plus two पर एल्केन पर हम लोग सजाएंगे। सुनिएगा, सी और एन बराबर मैंने क्या बोला, कार्बन की परमाणु संख्या। सुनिएगा, एक हो गया, एच हो गया, और दो गुणे एक प्लस दो, अब मैं तो जल्दी जल्दी लिख दिया, लेकिन आप समझिए, कार्बन एक है तो एक है और प्लस एन बराबर कार्बन की परमाणु संख्या, कार्बन की परमाणु संख्या, तो हम मान के चलिए कार्बन की परमाणु संख्या यहाँ पर क्या है, एक है, तो यहाँ पर एक ही ना देंगे। हाइड्रोजन दो है तो दो, और गुणे यहाँ पर कुछ नहीं है तो गुणा, और एन बराबर एक फिर दे देंगे प्लस दो। अब आइए, ये एक है तो एक इसी तरह नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, एच यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ दो का दो अब प्लस दो चार हो गया कि नहीं, तो सी एच फोर, ये देखिए सी एच फोर बना ना। अब सुनिए, कार्बन की संख्या एक है तो मेथ, समझिएगा मेथ, समझ रहे हैं, कार्बन की संख्या एक है तो ये पहले मेथ हो जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ पर ये क्या है, ये किस पर हम सेट किए हैं, C N H two N plus two, अर्थात एल्केन के सामान्य सूत्र के द्वारा हम ये सी एच फोर लाए हैं हल करके। तो एल्केन का एगो एन जोड़ दीजिए इसमें, एन, तो ये क्या बन जाएगा, मेथेन। क्या बन जाएगा, मेथेन। नामकरण करने को भी आप सीख गए, ठीक है। पहले तो कार्बन की संख्या एक है तो हम मेथ लिखेंगे, इसमें से एगो मेथ उठा लिए, एगो कार्बन की संख्या तो मेथ। अब यहाँ पर कह रहा है कि अब आपको नामकरण करने में दिक्कत हो रही है ना, तो देखिए आप किस पर लाए हैं, ठीक है ना, किस पर लाए हैं, तो C N H two N plus two, अर्थात ये एल्केन का सामान्य सूत्र है, तो इसी पर सेट किए हैं, तो एल्केन तो मेथेन, अगर एल्कीन होता तो मेथीन कहते हैं, और एल्काइन होता तो मेथाइन कहते हैं, जाहिर सी बात है, नो प्रॉब्लम। अब आइए आगे बढ़ते हैं, सुनिए, अब देखते हैं असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में, सुनिएगा ध्यान से, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में किस तरीके से आपको समझना है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में डबल आबंध बनाते हैं, डबल आबंध में सी एन एच टू एन उठाते हैं, C N H two N. अगर नंबर ऑफ कार्बन तीन गो रख दें, नंबर ऑफ कार्बन, कार्बन की संख्या तीन गो रख देते हैं तो क्या होगा, सुनिएगा ध्यान से, सी थ्री एच टू गुणे थ्री। अब आइए सी थ्री हो गया और एच क्या हो जाएगा, एच दो तिहाई छः हो जाएगा, सी थ्री एच सिक्स हो गया। अब यहाँ पर देखिए कार्बन की संख्या कितना है, तीन, तो एक दो तीन यानी प्रोप हो जाएगा। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, प्रोप लिखेंगे, प्लस अब ये किस कैटेगरी में आता है, ये किस कैटेगरी में आता है, C N H two N, तो ये आता है द्विआबंध एल्केन, सॉरी ये देखिए ये यहाँ पर मैं गलत लिख दिया हूँ, यहाँ पर बाबू इसके लिए सॉरी, यहाँ पर ये हो गया एल्कीन और ये हो गया एल्काइन, ठीक है ना, सॉरी फॉर इट, ठीक है ना। अब ये हो गया क्या चीज़, C N H two N alkene group का हो गया। अब यहाँ देखिए मैंने किस फार्मूला पर सेट किया, कार्बन की संख्या तीन है तो ये तीन किस पर सेट किया, एल्कीन के सामान्य सूत्र C N H two N पर सेट किया। यहाँ पर खुद ये लिखा हुआ गवाह है, तो मैंने ये तीन किस पर सेट किया, C N H two N पर सेट किया, अर्थात ये निकल कर कितना आया, सी थ्री एच सिक्स। तो कार्बन की संख्या अगर तीन है तो सबसे पहले प्रोप हम ले लेंगे, प्रोप। अब ये किस में है, एल्कीन में है ना, तो एल्कीन में इन जुड़ेगा, इन, एल का हटा दीजिए, इन लाकर जोड़ दीजिए, ये क्या बन जाएगा, प्रोपीन।
मजा आया कि नहीं आया? इस तरीके से propene, butene, pentene, hexene, heptene, octene, nonene, decene सब बना सकते हो, नो प्रॉब्लम। अब आइए बात करते हैं, थोड़ा सा इसको हम मिटाते हैं, इसको मिटाते हैं और यहीं पर समझा देते हैं। देखिएगा थोड़ा सा मौसम में हल्का नमी होने के कारण बोर्ड भी काफ़ी मतलब जो है ना थोड़ा सा जो है ना मॉइस्चरिंग हो गया है। एनीवे कोई बात नहीं, यहाँ पर समझिएगा। अब बात करते हैं एल्काइन पर, हम लोग एल्काइन पर हम लोग सेट करते हैं। देखिएगा C N H two N minus two, मान के चलिए कि कार्बन चार गो है, चार गो है तो सी फोर हो जाएगा, एन बराबर नंबर ऑफ कार्बन हो जाएगा तो चार, और एच दो गुणे चार माइनस दो, ठीक है ना। अब आइए सी फोर तो रहेगा, चार दूना आठ में से दो गया छः, तो एच सिक्स हो गया, सी फोर एच सिक्स। अब हुआ ये कि क्या ध्यान देना है, ध्यान देना है कि कार्बन की संख्या कितना है, चार, तो एक दो तीन चार, चार नंबर पर क्या है जी, ब्यूट। चल भाई ब्यूट तो लिख दिए, ब्यूट लिख दिए, प्लस अब ये है किस पर सेट किए हैं, C N H two N minus two और C N H two N minus two क्या है, एल्काइन का सामान्य सूत्र है, अर्थात एल्काइन में से आइन लेकर आ जाएंगे, आइन, ठीक है, तो क्या बनेगा, ब्यूट प्लस आइन बराबर ब्यूटाइन। क्या बनेगा, ब्यूट प्लस आइन बराबर ब्यूटाइन। तो इस तरीके से ये ब्यूटाइन का निर्माण हो गया। क्या बातें आपको समझ में आ रही है कि नहीं? अगर समझ में आ रही है तो कमेंट करके बताइए ना कि जी सर बहुत अच्छा से समझ में आ रहा है। इस तरीके से आप बना सकते हैं। अब देखिए, अब इस पर सेट करना होता है कि मान के चलिए कि एल्काइन में क्या मेथाइन बन सकता है, क्या क्या एथाइन बन सकता है, क्या क्या प्रोपाइन बन सकता है क्या? अगर नहीं बन सकता है ना तो बाबू ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। सुनिए, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, संरचनात्मक समावयन, ठीक है ना। संरचनात्मक समावयन किसे कहते हैं? संरचनात्मक समावयन जब हम बताएंगे ना तो थोड़ा सा एक बार इसको भी हम रिपीट करा देंगे, थोड़ा सा यहाँ पर देखिए, ताकि इधर और भी जगह मिल जाएंगे। सुनिएगा, संरचनात्मक समावयन किसे कहते हैं? सबसे पहला बात कि इसका डिफिनेशन समझ लेंगे तो आपको बहुत अच्छा से बनाने आ जाएगा। वैसे हाइड्रोकार्बन, यानी ये हाइड्रोकार्बन का ही ना, माने मान के चलिए कि ये हाइड्रोकार्बन का ही ना एक कहीं ना कहीं से एक अणु बना, सी फोर एच सिक्स ये एक अणु है, सी थ्री एच सिक्स या सी एच फोर, ये क्या है, हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन समूह है, हाइड्रोकार्बन अणु है, ठीक है ना। वैसे हाइड्रोकार्बन जिसके रासायनिक या आणविक सूत्र, देख रहे हैं ना, ये रासायनिक सूत्र कहिए चाहे इसी को आणविक सूत्र कहिए, सी फोर एच सिक्स को रासायनिक सूत्र कहिए चाहे आणविक सूत्र। देखिए आपसे पूछ सकता है आपसे ऑब्जेक्टिव में, निम्नलिखित में से कौन ब्यूटाइन का आणविक सूत्र है या निम्नलिखित में से कौन ब्यूटाइन का रासायनिक सूत्र है। तो रासायनिक सूत्र कहिए चाहे आणविक सूत्र कहिए, नो प्रॉब्लम, बतिया is same same but different is तनी मनी। समझिएगा ध्यान से, ब्यूटाइन का रासायनिक सूत्र कहिए या आणविक सूत्र क्या होगा, सी फोर एच सिक्स, ठीक है। अब आइए, ये रासायनिक सूत्र या आणविक सूत्र हो, समान हो, किंतु परंतु, यानी अब किंतु परंतु आ गया तो कुछ और आगे समझना होगा, संरचनात्मक सूत्र अलग हो। संरचनात्मक सूत्र और रासायनिक सूत्र में क्या अलग फर्क होता है, तो सुनिएगा, सपोज मान के चलिए जो मैंने मेथेन का निर्माण किया, यहाँ पर देखिए मैं यहीं पर समझा दे रहा हूँ, यहीं पर समझा दे रहा हूँ। मान के चलिए जो मेथेन मैंने बनाया सी एच फोर बनाया कि नहीं बनाया, कार्बन की संख्या एक और हाइड्रोजन की संख्या चार, मेथेन बनाया एल्केन के सामान्य सूत्र से। जो सी एच फोर बना ये क्या हो गया, ये हो गया आपका रासायनिक या आणविक सूत्र। मेथेन का रासायनिक और आणविक सूत्र क्या हो गया, सी एच फोर। अब इसका हम संरचनात्मक सूत्र बनाएंगे। संरचनात्मक सूत्र क्या होगा, तो देखिएगा कार्बन तो इस तरह हो जाएगा और ये चार का मुंह खुला है, हाइड्रोजन सजा देंगे, ये हो गया आपका क्या चीज़, ये होल जो आपको तामझाम दिखाई दे रहा है ना, यही तामझाम संरचनात्मक सूत्र कहलाता है। समझ में आ रहा है? तो संरचनात्मक सूत्र क्या हो गया आपका, C bond H bond bond bond, ये चार गो बॉन्ड है, ये संरचनात्मक सूत्र है। तो इसके संरचनात्मक सूत्र अलग होते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, संरचनात्मक समायोजन। फिर से समझ लीजिए, संरचनात्मक समायोजन किसे कहते हैं, वैसे हाइड्रोकार्बन जिसके रासायनिक या आणविक सूत्र समान होते हैं, ठीक है ना, वो तो समान हो जाएंगे, लेकिन उसके संरचनात्मक सूत्र कुछ अलग अलग तरीके के होंगे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, रचनात्मक संरचनात्मक समायोजन कहते हैं। संरचनात्मक समायोजन का मतलब क्या हुआ, जिसके संरचना सूत्र या आणविक सूत्र, सॉरी, जिसके रासायनिक सूत्र और आणविक सूत्र समान होते हैं, रासायनिक सूत्र और आणविक सूत्र समान होते हैं। मान के चलिए कि सी बारह एच बाईस हो गया, सी बारह एच बाईस या सी सिक्स एच सिक्स हो गया। मान के चलिए कि सी सिक्स एच सिक्स, मान के चलिए कि सी सिक्स एच सिक्स हो गया, चाहे मान के चलिए सी फोर एच सिक्स हो गया ब्यूटाइन का, ब्यूटाइन का आणविक या रासायनिक सूत्र क्या हो गया, सी फोर एच सिक्स हो गया ब्यूटाइन। अब मान के चलिए कि ये तो हो गया एक क्या चीज, ब्यूटाइन का समान रासायनिक और आणविक सूत्र क्या होगा, सी फोर एच सिक्स। अब ये तो एगो सिंपल दिख रहा है, लेकिन अब इसके संरचना सूत्र अलग अलग हो जाएंगे। अब अलग अलग होंगे तो अलग अलग डिजाइन के बनेंगे, जाहिर सी बात, जब अलग अलग डिजाइन के बनेंगे तो उसी अलग अलग डिजाइन को हम लोग क्या कहते हैं, संरचनात्मक समायोजन कहते हैं। अब देखिए जो नॉर्मल बनता है वो कार्बन कार्बन के बीच कुछ इस तरीके से चेन बनाता है, ठीक है। अब इसके साथ चाहे हाइड्रोजन जुड़े, चाहे क्लोरीन, चाहे fluorine, no problem, it doesn't to matter to that. Normal ये हो गया। आइसो में क्या होता है, देखिएगा कार्बन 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 कार्बन, अब सुनिएगा यहाँ पर एगो बन जाएगा, ऊपर जाने लगेगा या नीचे जाने लगेगा, यानी कि अगर ये सीधा जा रहा है तो नॉर्मल है, कार्बन कार्बन के बीच जो चेन बनेगा तो ये अगर सीधा जा रहा है तो नॉर्मल है, अगर तीन मुहानी बन रहा है तो आइसो है, अगर carbon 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 ये चरमुहानी अगर बन रहा है तो नियो है। अगर मान के चलिए कि इस तरीके से बन रहा है, ठीक है ना, कार्बन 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 कार्बन, ठीक है, तो समझ जाना कि ये क्या है, ये ये रिंग टाइप का बना है, इसीलिए ये साइक्लो है। ये एक रिंग बना दिया कि नहीं बना दिया। अगर ये भी एक में एक जुड़ा रहता ना तो ये नियो नहीं कहलाता, साइक्लो ही कहलाता है। बातें समझ में आ रही है? अब सुनिए ध्यान से। अब यहीं पर समझना है, जैसे कि हमने सी एच फोर को कैसे बनाया, सी एच फोर को नॉर्मल बनाए मेथेन, तो सी एच फोर को बनाए कैसे, सी, और यहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या चार है तो हाइड्रोजन लगा दिया, तो ये बन गया मेथेन, ठीक है ना। अच्छा एक बात बताइए, अगर हमको अगर आइसोमेथेन अगर बनाना होगा तो क्या बन सकता है? नहीं। आइसोमेथेन बनाने के लिए कम से कम, सुनिएगा, एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन और एक, हाँ कम से कम चार गो कार्बन की जरूरत पड़ेगी। कितने? आइसोमेथेन बनाने के लिए कम से कम क्या करेगा, आ, पहला बात कि आइसोमेथेन कभी बनेगा ही नहीं। आइसोमेथेन बनेगा? नहीं बनेगा। आइसोमेथेन कैसे बनेगा? ये मेथेन कह भी रहे हैं, आइसो भी कह रहे हैं, ये गलत हो जाएगा, ये नहीं, हमारा शब्द गलत निकल रहा है। पहले तो आइसो की कैटेगरी में हाइड्रोकार्बन को लाने के लिए, कार्बन और हाइड्रोजन के माने कंपाउंड को, अणु को यहाँ पर लाने के लिए, आइसो में फिट कराने के लिए कम से कम नंबर ऑफ कार्बन चार गो होना चाहिए, और इसमें तो एगो से भी चल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नियो एक दो तीन चार पाँच, कम से कम पाँच गो चाहिए तब जाकर के नियो बनेगा, चार मुहानी बनेगा। तीन मुहानी तो चार गो से बन जाएगा। और यहाँ पर तो सिंगल मतलब एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, पाँच गो, दस गो, सौ गो भी होगा, वो सीधे जा रहा है ना, एक पैरेलल जा रहा है, तो ये हो गया नॉर्मल। आइसो बनाने के लिए कम से कम कितने कार्बन की जरूरत है? चार। नियो बनाने के लिए कम से कम पाँच, और साइक्लो बनाने के लिए चार। चार नहीं, तीनों को से हो जाएगा। ये देखिए एक दो और यहाँ पर आ जाएगा तीन, तीनों को कार्बन से हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। देख रहे हैं ना। तो साइक्लो बनाने के लिए अब आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि साइक्लो बनाने के लिए कितने कार्बन की आवश्यकता हो सकती है, कम से कम न्यूनतम कितने माने कार्बन की आवश्यकता होती है, तो आप कहेंगे तीन, ठीक है ना। नियो बनाने के लिए न्यूनतम, ठीक है ना, कितने कार्बन की आवश्यकता होती है, तो पाँच। आइसो बनाने के लिए चार, ठीक है। चार से कम रहा तो बनेगा ही नहीं। कैसे, तो देख लीजिए, आप खुद ही बनाकर देख लीजिए। अगर आइसो बनाना है तो तीन मुहानी तो बनाना होगा, तो मान के चलिए एगो कार्बन, दो कार्बन, और दो से कैसे बनाइएगा, एगो यहाँ चाहिए और तब ना यहाँ नीचे आएगा, तो यहाँ पर टी बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो टी बना तो कम से कम चार गो चाहिए ना, तो चार गो के लिए ही आइसो चाहिए। नियो के लिए कम से कम पाँच गो चाहिए, एक से तो बनेगा नहीं, दो गो से तो बनेगा नहीं, तीन गो से नहीं बनेगा, देखो नहीं बनेगा, बना नहीं बना, यहाँ पर चारों नंबर पर नहीं बना, पाँच गो, यानी कम से कम पाँच गो चाहिए तब जाए नियो बना। साइक्लो बनाने के लिए तीन गो से बन सकता है, ठीक है। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा कंसेप्ट। पता है ये बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश किया, शायद आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। आप ये जितने भी एल्केन का सामान्य सूत्र है C N H two N plus two, इस पर भी नंबर ऑफ कार्बन रख करके खूब बढ़िया से संरचना संरचनात्मक सूत्र भी तैयार कर सकते हैं, खूब बढ़िया से आणविक और रासायनिक सूत्र भी तैयार कर सकते हैं। अगर आपको इस मतलब इसका थोड़ा सा और explanation चाहिए तो देखिए मैं अभी बता रहा हूँ, थोड़ा सा वीडियो तो लंबी होगी लेकिन मैं फिर भी बता दे रहा हूँ, सुनिएगा। जैसे एज फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए यहीं पर मैं समझा दे रहा हूँ।
अगर आगे हम एल्केन का, ठीक है ना, एल्केन का सामान्य सूत्र, सामान्य सूत्र C N H two N, ठीक है ना, प्लस टू पर जितने भी हाइड्रोकार्बन के समूह अगर हम बना करके, जितने भी इसके मतलब कार्बन और कार्बन से बने श्रृंखलन का अगर हम आणविक और रासायनिक सूत्र तैयार करें, तो चलिए इसको देख लेते हैं कि एल्केन ग्रुप में कितने बन सकते हैं। तो हालांकि एल्केन ग्रुप में तो मान के चलिए कि बहुत सारे बन सकते हैं। एल्केन में तो लगभग एक कार्बन भी, मतलब एक कार्बन भी अपना कोई बात नहीं बना सकता है, दो कार्बन भी मिलकर के बना सकता है, तीन कार्बन भी, चार कार्बन भी। जैसे देख लीजिए, अगर न एन बराबर वन रख रहे हैं, एन बराबर वन का मतलब क्या हुआ, एन बराबर वन मतलब नंबर ऑफ कार्बन एक, तो मान के चलिए कि सी वन एच टू, ठीक है ना, गुणे वन प्लस दो, तो क्या हो गया सी एच फोर। देखिए दो का दो आठ दो चार, ये क्या बन गया मेथ। क्यों बन गया, क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन एक, और मान के चलिए कि ये एल्केन ग्रुप का है ना, तो एल्केन में एन जुड़ जाएगा, ठीक है ना, तो क्या बन जाएगा मेथेन। अब देखिए इसका संरचना सूत्र बनाते हैं, कार्बन एक है तो इस तरीके से बनेगा, ठीक है ना, यहाँ पर देख लीजिएगा हाइड्रोजन, ये क्या बन गया, एकल बॉन्ड वाला बन गया कि नहीं। और आपको पता होना चाहिए कि एल्केन का सामान्य सूत्र C N H two N होता है, लेकिन इसमें एकल बॉन्ड बनता है, एकल बंध बनता है, ये भी बात सत्य हो गई। यानी एकल बंध वाले एल्केन ग्रुप में आते हैं और एल्केन ग्रुप का सामान्य सूत्र क्या होता है, C N H two N plus two. और हमने जैसे ही एक कार्बन परमाणु की संख्या रखा तो यहाँ सी एच फोर निकल गया। अब मान के चलिए कि यहाँ पर दो रख रहे हैं, एन बराबर दो रख रहे हैं, तब क्या होगा, तो यहाँ देखिए सी और यहाँ पर एन के जगह पर दो और एच दो गुणे, और यहाँ पर एन के जगह पर क्या लिखेंगे दो प्लस, यहाँ पर क्या लिखेंगे दो। अब आइए सी टू और दो दूनी का चार दो छः, यहाँ पर छः, सी टू एच सिक्स हुआ ना। चलिए कार्बन की संख्या एक और फिर कार्बन की संख्या एक, दो हो गया। अब यहाँ पर छः को कार्बन मैंने सजाना है ना, तो यहाँ देखिए ऑलरेडी ये तीन तीन छः, छः का मुंह खुला हुआ है, हाइड्रोजन यहाँ पर लगा देंगे। ये क्या है बताइए, आप ही बताइए क्या है। कार्बन की संख्या दो है ना, तो मेथ एथ, तो यहाँ पे एथ हो गया, ठीक है ना, एथेन एथ हो गया। अब प्लस एल्केन ग्रुप क्या है, तो एन जो लिख देंगे, इसलिए ये बन जाएगा एथेन, ठीक है ना, एथेन बन गया। अब आपसे एग्जाम में पूछेगा कि एथेन का आणविक या रासायनिक सूत्र क्या होगा, तो बता देना क्या चीज़, सी टू एच सिक्स, ठीक है ना। उसका संरचना सूत्र आप लिख करके दिखाइए, तो आप संरचना सूत्र कुछ इस तरीके से लिख कर दिखाइएगा। अब बात करते हैं एल्कीन का। आइए एल्कीन का, एल्कीन का बताते हैं। याद रखिएगा कभी भी एल्कीन में आपको कार्बन का चेहरा कैसा दिखाई देगा, कार्बन और कार्बन के बीच डबल आबंध, अगर ये नहीं है तो नहीं हो, हो पाएगा। अब आइए देखते हैं एल्कीन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N, ठीक है ना, यही होता है ना एल्कीन का। अब आइए इसको भी समझ लेते हैं, बहुत इत्मीनान से समझना। कार्बन की संख्या अगर एक रख रहे हैं, एन बराबर एक रख रहे हैं, तो एक हो गया, दो गुणे एक, ठीक है ना, दो गुणे एक, हाँ हो गया सी, और यहाँ पर क्या हो गया एच टू। अब आइए कार्बन की संख्या एक है, यहाँ पर क्या चाहिए, दो को चाहिए ना। एल्कीन ग्रुप में कार्बन का कैटेशन बनाने के लिए कम से कम कितना चाहिए, दो कार्बन चाहिए, नहीं हो पाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। अब आइए देखते हैं नंबर ऑफ कार्बन की संख्या दो रखते हैं परमाणु, ठीक है ना। देखिएगा कार्बन की परमाणु संख्या दो, अर्थात यहाँ पर क्या हो जाएगा सी एन के जगह पर, एन के जगह पर दो और एच दो गुणे दो। आइए देखते हैं सी टू एच फोर, हाँ अब यहाँ पर दो कार्बन है ना, ये एल्कीन में आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। आइए देखते हैं कैसे। कार्बन कार्बन के बीच पहले तो डबल आबंध ठोक दो, कोई दिक्कत नहीं। बचे कितना, दो दो चार, और यहाँ पर हो गए दो छः, और यहाँ पर हो गए, ठीक है ना, चार को चाहिए ना। यहाँ पर देखो हाइड्रोजन लगा दो, अरे इसमें का है टेंशन ले रहा है, ऑलरेडी चार को मुँह खुला भी है। आइए डबल आबंध बना लिया। यहाँ देखो दो दो चार दो छः दो आठ, ये अपना कार्बन पूरा कर लिया, ये हाइड्रोजन भी पूरा कर लिया, ये हाइड्रोजन भी अपना एगो अष्टक पूरा कर लिया। देखो कैसे पूरा करता है, हाइड्रोजन को एगो चाहिए, ये कार्बन से ले लिया, साझेदारी कर लिया, तो ये अपना पूरा कर लिया, ये अपना पूरा कर लिया, ये अपना पूरा कर लिया, ये अपना पूरा कर लिया। अब कार्बन की चिंता में हो ना तुम कि कार्बन पूरा किया कि नहीं, तो देखो दो, देखो यहाँ एक दो तीन चार, और ये पाँच छः सात आठ, ये भी अपना पूरा कर लिया, ये भी अपना उसी तरीके से पूरा कर लिया। देख रहे हो इस तरीका से जो है ना कार्बन अपने अष्टक को पूरा कर लेता है, और इस तरीके से अपना हाइड्रोजन भी कार्बन से साझा करके अपना अष्टक पूरा कर लेता है। अब इस तरीका से अब आप डायरेक्ट जो है ना माने निश्चित हो जाइए कि कभी भी कार्बन की संख्या एक यानी नंबर ऑफ कार्बन यानी कार्बन की परमाणु संख्या अगर एक रहेगा तो एल्कीन में उसका कभी भी हाइड्रोकार्बन वाली समूह और उसकी आणविक सूत्र नहीं हम लोग तैयार कर सकते और ना ही उसकी संरचना सूत्र तैयार कर सकते हैं, कुछ नहीं हो सकता है। अब आइए थोड़ा सा एल्काइन में आते हैं, थोड़ा सा एल्काइन में आते हैं। एल्काइन और एल्काइन में ट्रिपल आबंध बनता है, ट्रिपल आबंध, और इसका रासायनिक सामान्य सूत्र क्या होगा भाई, देखो C N H two N minus दो। अब आइए नंबर ऑफ कार्बन एक, तो आइए देखते हैं सी एक एच दो गुणे एक माइनस दो, देखिएगा सी और यहाँ पर एक है तो एच एक लिखेंगे, दो का दो में से दो गया जीरो माने एक को ना, तो यहाँ पर एच, तो सी एच कभी बन सकता है। और यहाँ पर कम से कम एल्काइन के लिए भी कम से कम <laughs> दो गो कार्बन चाहिए, यहाँ पर एक ही गो है, ये भी नहीं बनेगा। आइए नंबर ऑफ दो देखते हैं, नंबर ऑफ कार्बन दो, सी दो एच दो गुणे यहाँ पर दो माइनस दो। अब आइए देखते हैं यहाँ पर क्या हुआ, सी टू और यहाँ पर एच क्या हुआ, दो दूनी के चार में से दो गया दो। आइए सी टू एच टू, आइए कार्बन की संख्या दो है ना, अब चलो इसका नामकरण भी कर लेते हैं, इसका भी नामकरण कर लीजिए। कार्बन की संख्या दो है ना, तो मेथ एथ हो जाएगा, एथ। और किस ग्रुप में था ये, किस ग्रुप में था भाई, ये किस ग्रुप में था, ये सुनिएगा, ये किस ग्रुप में था? सी टू, हाँ सी टू एच टू गुणे दो, हाँ ये एल्किन ग्रुप में था, एल्किन ग्रुप में था। तो हम क्या लिखेंगे, प्लस इन जोड़ देंगे, तो ये क्या पढ़ाएगा, एथीन पढ़ाएगा। मतलब इसको भी क्लियर कर दिया। अब आप कहेंगे सर इधर पढ़ा रहे थे इधर आ गए, भाई मेरे सोचा कि ये भी बता दें। अब इसका क्योंकि हम बताने वाले हैं, सुनिएगा। अब ये सी टू एच टू है ना, इसका भी नामकरण करेंगे। सबसे पहले दो कार्बन है तो मेथ एथ, तो एथ हो जाएगा। और ये किस ग्रुप का है, एल्काइन का ना, तो प्लस आइन जोड़ देंगे, आइन, तो क्या हो जाएगा, एथाइन, एथाइन, ठीक है ना। चलिए एथाइन होगा। अब इसका संरचना सूत्र बनाते हैं। संरचना सूत्र कैसे बनेगा भाई, देख लो। सबसे पहले दो कार्बन है, चलो दो कार्बन, दो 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 कार्बन, कम से कम दो कार्बन चाहिए। एल्कीन और एल्काइन के लिए एक बात ऑलवेज कीप इन माइंड की कभी भी दो गो कार्बन चाहिए, अन्यथा अगर दो कार्बन नहीं है तो छोड़ देना, कभी नहीं बनेगा, ठीक है। अब आओ, दो कार्बन क्या हो सकता है, चलो दो कार्बन बन गया, ये तो अपना ई कर लिया। अब यहाँ पर एगो निकलेगा और इधर एगो निकलेगा। देखो दो दो चार दो छः और दो आठ, एक बॉन्ड बराबर क्या होता है, एक बॉन्ड बराबर मैंने बोला था दो इलेक्ट्रॉन होता है, तो एक दो तीन, तीन को बॉन्ड है ना, यहीं पर क्या हो गया छः गो इलेक्ट्रॉन प्लस एक ई बॉन्ड दो, ये अपना आठ गो अष्टक पूरा कर लेंगे नहीं, यही आठ गो अष्टक पूरा कर लेंगे नहीं। अब यहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या दो दो गो ऑलरेडी है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ जाएगा, यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ जाएगा। हाँ, यानी कि हम एथाइन का संरचना सूत्र तैयार कर सकते हैं, इसी तरीके से बनेगा। बातें समझ में आ रही है ना, समझ में आया इस तरीके से। अब नंबर ऑफ कार्बन की संख्या दो भी रखते हो तो भी बन जाएगा, तीन भी रखते हो तो भी बन जाएगा, चार भी रखते हो तो भी बन जाएगा, लेकिन कम से कम एल्काइन या एल्किन ग्रुप में कम से कम दो कार्बन की संख्या होनी चाहिए। अगर नहीं है तो एल्किन और एल्काइन का कोई भी आणविक और रासायनिक सूत्र तैयार नहीं कर सकते हैं और कोई संरचना सूत्र, संरचनात्मक सूत्र हम नहीं बना सकते हैं। तो I hope कि बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आ गया होगा। और यही जो हम लोग बनाते हैं ना, अगर एक कतार में चले carbon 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 चले, माने इसी तरीके से सीधा चले, तो समझ लेना कि वो नॉर्मल है। अगर तीन मुहानी बनाए तो आइसो है, अगर चरमुहानी बनाए कार्बन की, चाहे डबल आबंध में जाए चाहे ट्रिपल आबंध में जाए, नो प्रॉब्लम। अगर चरमुहानी बनाए तो ये क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा नॉर्मल आइसो नियो हो जाएगा। उसके बाद से क्या हो जाएगा, उसके बाद से साइक्लो बनाना है तो कम से कम तीन गो कार्बन चाहिए, कम से कम तीन गो कार्बन चाहिए। हाँ, ये ये तो बहुत पहले, थोड़ा देर पहले यही समझा रहा था कि नॉर्मल के लिए तो कितना भी कार्बन रहेगा कोई बात नहीं है, नॉर्मल के लिए कम से कम दो गो तीन गो चार गो रहना चाहिए। अच्छा, नॉर्मल के लिए कम से कम कितना चाहिए, नॉर्मल के लिए एक, एक दो, मतलब कोई बात नहीं, तीन चार पाँच कोई बात नहीं, वो तो नॉर्मल सीधा जाएगा, वो सीधा जाएगा कार्बन की श्रृंखला तो समझ लेना वो नॉर्मल है। तन तीन मुहानी बना तो तीन मुहानी के लिए कम से कम कै गो चाहिए, चार गो, चार गो कार्बन चाहिए, एक दो तीन और चार, चार गो चाहिए कि नहीं। अच्छा, नॉर्मल नहीं हो गया। आइसो के लिए कम से कम कितना चाहिए, पाँच गो कार्बन चाहिए। कैसे, तो एक, ठीक है ना, देखो एक दो तीन चार पाँच हो गया नहीं, पाँच गो चाहिए। अच्छा, साइकिलों के लिए कितना चाहिए, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है ना, कम से कम तीन गो चाहिए, ठीक है ना, तीन गो चाहिए, साइकिलो रिंग बन जाएगा, ठीक है। तो यही कार्बन, यही हाइड्रोकार्बन की जो कैटेशन है, ये जो श्रृंखला है, ये अगर लंबा चले तो नॉर्मल रहता है, तीन मुहानी बने तो आइसो बनता है, चरमहानी बने तो नियो बनता है, और साइकिल रिंग में बन जाए तो साइकिलो बन जाता है। तो यही है। आई होप कि आपको बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए बिना देर के अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को भी देख लेते हैं। तो चलिए बिना देर के अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को समझ लेते हैं। टॉपिक का नाम है प्रक्रियात्मक समूह। प्रक्रियात्मक समूह को इंग्लिश में कहते हैं फंक्शनल ग्रुप। इसका फंक्शन के बारे में हम आपको बता दें कि देखिए फंक्शनल ग्रुप अर्थात प्रक्रियात्मक समूह का सबसे बड़ा क्वालिटी ये है कि ये क्या करता है ना कि जब भी कभी कार्बन कार्बन के बीच जो चेन बनता है और वो जो हाइड्रोजन से लेकर के अपना जो कार्बन श्रृंखलन का निर्माण कर जो कंपाउंड का निर्माण करता है ना, उसमें हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है। यानी विस्थापित करने की जो प्रोसेस होती है ना, जो फंक्शन होती है ना, वही प्रक्रियात्मक समूह कहलाता है। अब भाई प्रक्रियात्मक समूह में कौन ऐसा तत्व है जो कार्बन के साथ जो हाइड्रोजन जुड़ा है, हाइड्रोजन को एक विस्थापित करके अपना जा करके जगह ले ले, उसको वो कौन सा है जो प्रक्रियात्मक समूह के अंतर्गत आता है, उसको हम लोग देखते हैं। देखिए प्रक्रियात्मक समूह क्या है भाई? प्रक्रियात्मक समूह वह समूह होता है, प्रक्रियात्मक समूह वह समूह होता है जो कार्बन कार्बन के बीच जो चेन बनता है और उसमें जो हाइड्रोजन संलग्न होकर के, देखिएगा कभी भी कार्बन जो है ना हाइड्रोजन के बीच जो है ना अपना मतलब जो है ना कि साझेदारी कर एक संरचनात्मक सूत्र अर्थात आणविक या रासायनिक सूत्र का निर्माण करता है। सबसे ज़्यादा आपको कार्बन हाइड्रोजन के बीच हाइड्रोकार्बन वाली ही श्रृंखला दिखाई देने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि ये प्रक्रियात्मक समूह में एक हैलोजन ग्रुप है, अर्थात इसको हैलो ग्रुप कहते हैं। इस हैलो ग्रुप में कुछ तत्व शामिल है जैसे क्लोरीन, फ्लोरीन, आयोडीन तथा ब्रोमीन। ये जो तत्व है ना ये हैलो ग्रुप है। ये क्या है? हैलो ग्रुप, जिसको हैलोजन ग्रुप भी कहते हैं। ये जानते हैं क्या करते हैं ना, हाइड्रोजन को लात मार के हटाता है और ये अपना जा करके खुद ही अपना जगह बना लेता है, जिसको हम लोग हैलो ग्रुप कहते हैं, और ये प्रक्रियात्मक समूह के अंतर्गत आते हैं। और उसके साथ साथ ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर भी है जो लात मारने में ये भी पीछे नहीं हटते हैं। तो कुल मिला जुला करके प्रक्रियात्मक समूह कहलाता है। अच्छा देखिए प्रक्रियात्मक समूह में एक ऐसा समूह जो एल्कोहल भी होता है, एल्डिहाइड भी होता है, कीटोन भी होता है और कार्बोक्सिलिक अम्ल भी होता है। ये भी है समूह जो कहीं ना कहीं से ये भी क्या करता है, हाइड्रोजन को विस्थापित करके, ठीक है ना, OH आ जाता है, CHO आ जाता है, CO आ जाता है, मतलब ये सब चीज़ें हैं, ठीक है ना। ये सब आकर के क्या करता है, ये भी एक अपना एक समूह, नया कार्बन का समूह तैयार करता है। कुल मिला जुला करके कार्बन जो है ना अपने बहुमुखी, मान के चलिए कि अणु का निर्माण करना है ना जी, कार्बन को अपना अलग अलग चेहरा दिखाना है कि नहीं दिखाना, तो कुछ प्रक्रियात्मक समूह के तौर पर वो अपना एक नया गुण दिखाता है, कुछ कहीं ना कहीं से चतुश्रृंखलन बना करके, कहीं ना कहीं से कुछ श्रृंखलन बना करके, ठीक है ना, तो कुछ कुल मिला जुला करके ये क्या करता है, कार्बन अपना अलग अलग रूप और अलग अलग अपना चेहरा दिखाता है, ठीक है ना। देखिएगा सबसे पहला बात यह है एल्कोहल। एल्कोहल में देखिएगा, एल्कोहल में जब भी कभी लास्ट में जो भी रासायनिक सूत्र होगा कार्बन का, उसमें देखिएगा लास्ट में जब भी आपको OH दिखाई देगा ना, OH, तो समझ जाना कि वो एल्कोहल का रासायनिक सूत्र है। और जब भी कभी, ठीक है ना, माने मान के चलिए कि अल्कोहल का एक दूसरा भाग एल्डिहाइड ग्रुप का, जब भी कभी सी एच ओ दिखाई दे दे तो समझ लेना कि वो क्या है, एल्डिहाइड है। और जब भी कभी कीटोन ग्रुप के रासायनिक सूत्र को पकड़ना है या कंपाउंड को पकड़ना है तो उसमें हमेशा देखना लास्ट में सी ओ दिखाई देगा। बातें समझ में आ रही है ना। अब यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा। अब यहाँ पर देखिए इसका जो संरचनात्मक फार्मूला है ना वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, जैसे कि जो हम संरचनात्मक फार्मूला बना रहे थे ना, मेथेनॉल का, एथेनॉल का, प्रोपेनॉल का, ये सब जितना ही बना रहे थे, मतलब नॉर्मल आइसोनियो वगैरह में जो भी बना रहे थे साइकिलों में, तो उसका भी, इसका भी स्ट्रक्चर होता है, एल्कोहल का भी स्ट्रक्चर होगा, एल्डिहाइड का भी। तो जब भी होगा ना तो उसमें ओ एच लास्ट में दिखाई देगा, ये बॉन्ड सी और डबल बॉन्ड ओ और एच, यानी इसी सी एच ओ को मतलब जो है ना इसका हम क्या किए संरचना सूत्र यहाँ पर दिखा दिए। ये जो है ना हमेशा एल्कोहल वाला बॉन्ड ओ एच होता है ना, ये लास्ट में बॉन्ड ओ एच ही दिखाई देने को मिलेगा। और ये एल्डिहाइड में जो अल आता है लास्ट में अल आएगा, तो ये देखिएगा बॉन्ड सी एच ओ रहेगा रासायनिक सूत्र में, लेकिन ये जब भी कभी संरचना सूत्र बनाएगा ना तो bond C bond double bond O ऊपर के तरफ या नीचे के तरफ एक बॉन्ड एच रहेगा। कीटोन ग्रुप में जब भी आएगा तो बॉन्ड सी ओ ये बीच में ही रहता है, इधर कार्बन रहेगा इधर कार्बन रहेगा, ठीक है ना, और अपना चेन बना लेगा। कार्बोक्सिलिक अम्ल में यानी इसको ओइक अम्ल के फॉर्म में हम लोग जानते हैं, हमेशा बॉन्ड सी ओ ओ एच रहेगा और इसका जो स्ट्रक्चर ऑफ द माने मान के चलिए कि कंपाउंड जो होता है ना, इसका स्ट्रक्चर जो होता है ना वो bond C bond O H ऊपर डबल बॉन्ड ओ रहता है। इसको ध्यान में अगर आप बैठा ली तो आइए देखते हैं, सुनिएगा। जैसे कि ये मान के चलिए कि मेथेनॉल है, मेथेनॉल मान के चलिए कि मेथेनॉल उसे कहते हैं जिसमें कार्बन की संख्या सिर्फ एक हो, तो कार्बन की संख्या एक यानी मेथ, और जैसे ही उसमें ओ एच आ जाएगा तो समझ जाइएगा मेथेनॉल। यानी मान के चलिए कि मेथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है जरा बताइए तो, मेथेन का सी एच फोर होता है, होता है ना जी। तो अगर मान के चलिए सी है और यहाँ पर ये हाइड्रोजन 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 ये लगा है कि नहीं लगा है। अब देखिएगा यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसको यहाँ लिख दूँ, सी एच फोर होता है, ठीक है। अब यहाँ देखिएगा मेथेन का रासायनिक सूत्र सी एच फोर होता है, जरा ध्यान से सुनिएगा। अब ये क्या किया कि प्रक्रियात्मक समूह का, ठीक है ना, या तो नाइट्रोजन या तो सल्फर या तो ऑक्सीजन या फिर हैलो ग्रुप, यानी प्रक्रियात्मक समूह का हैलो ग्रुप में मौजूद क्लोरीन, फ्लोरीन, आयोडीन या ब्रोमीन, कोई एक तत्व आकर के हाइड्रोजन को लात मार के हटा करके, और यहाँ मान के चलिए कि अगर क्लोरीन आ गया, क्लोरीन आ गया तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, इस प्रक्रियात्मक समूह का नाम लेकर के पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे भाई, इसको जो हम मेथेन पढ़ रहे थे ना, अब हम इसको सबसे पहले प्रक्रियात्मक समूह का नाम लेंगे। क्लोरीन को क्लोरीन नहीं पढ़ना है, इसको क्लोरो पढ़ना है, ठीक है ना। इसी तरीके से फ्लोरीन को फ्लोरो पढ़ना है, आयोडीन को आइडो पढ़ना है तथा ब्रोमीन को ब्रोमो पढ़ना है, समझ रहे हैं, ठीक है ना।
ऑक्सीजन का ऑक्सीजन, नाइट्रोजन का नाइट्रो और सल्फर का मतलब नाइट्रो, नाइट्रोजन भी पढ़ सकते हैं, सल्फर भी, ऑक्सीजन भी, नो प्रॉब्लम, ये अलग है, अलग किस्म के हैं। लेकिन जो भी हैलो ग्रुप में आते हैं ना, उसको क्लोरीन को क्लोरो ही पढ़ना है, फ्लोरीन का फ्लोरो पढ़ना है, आयोडीन का आयोडो पढ़ना है और ब्रोमीन को ब्रोमो पढ़ना है। ये हैलो ग्रुप में आने वाले जो तत्व होते हैं उसका थोड़ा प्रोनाउंसिएशन कुछ अलग हो जाता है। तो यहाँ देखिए क्लोरीन को हम पहले क्या पढ़ेंगे, क्लोरो प्लस ये मेथेन था ना पहले से, चलो मेथेन। अब इसको हम क्या पढ़ेंगे, पूरा नाम क्लोरो मेथेन। अब मैं नाम पद्धति भी, ठीक है ना, नाम पद्धति भी इसी समय सिखा दिया, यानी कि इसका नोमेनक्लेचर करने को भी मैं सिखा दिया। सुनिएगा ध्यान से, पहले तो एक सीधा साधा नाम और रासायनिक सूत्र सी एच फोर बोले तो ये क्या था, मेथेन था बेचारा। अब एक हाइड्रोजन को क्लोरीन आकर के विस्थापित कर दिया और क्या कर दिया, यहाँ पर क्लोरीन आकर लग गया और यहाँ पर लगभग लगभग सभी का अष्टक पूरा हो गया। अब यहाँ पर अष्टक पूरा जैसे ही हो गया, अब ये हो गया सबसे पहले प्रक्रियात्मक समूह का पहला नाम क्लोरो रखेंगे, क्लोरीन को क्लोरीन नहीं रखेंगे, क्लोरो हो गया। उसके बाद से बेचारा मेथेन पहले से था, मेथेन आकर के जुड़ जाएगा, टोटल मिलाकर के दो जिसमें एक जान क्लोरोमेथेन बन गया, बात खत्म। उसी तरीके से मान के चलिए कि एथेन है, ठीक है ना, एथेन है तो एथेन का परम मान के चलिए कि एथेन का क्या होगा, सी टू और एच क्या हो जाएगा, एच एट हो जाएगा, ठीक है। तो मान के चलिए अगर इसको हम बनाते हैं, ठीक है ना, इस तरीके से, ठीक है ना, एच एट नहीं होगा, सिक्स होगा। देखिए हाइड्रोजन हम तो सेंस से पकड़ लिए, आप लोग माने डायरेक्ट फार्मूला के हिसाब से हल कीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखिए ये हो गया ना। अब इसमें क्या करेगा, एक वो हाइड्रोजनों को विस्थापित करके बेचारा क्या करेगा, आई आ जाएगा, नहीं तो क्या आ जाएगा, बी आर ब्रोमो आ जाएगा, ठीक है ना, और नहीं तो एफ आ जाएगा, एफ आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फ्लोरीन को फ्लोरो लिखेंगे, फ्लो फ्लो फ्लोरो प्लस ये क्या था बेचारा, मेथ एथ, एथेन था ना, तो हम एथेन, पहले तो ये बेचारा अपने आप में ये एथेन था ही, अच्छा खासा एथेन था, ठीक है ना, लेकिन ये हाइड्रोजन बेचारा, एगो बेचारा इसका हाइड्रोजन मर गया। अब ये जो है ना, ये क्या किया बेचारा, फ्लोरीन आकर के हाइड्रोजन को मार के हटा दिया और अपना जगह ले लिया। तो हम इसका भी तो नाम लेंगे, कौन मार के हटाया यार, फ्लोरीन, अच्छा फ्लोरो, अच्छा कोई बात नहीं है। यानी एथेन में एक हाइड्रोजन को विस्थापित करने वाला फ्लोरीन को पहले फ्लोरीन नाम रखेंगे, फ्लोरो, और उसके बाद से एथेन, यानी ये हो गया फ्लोरो एथेन। ये हो गया नोमेनक्लेचर करने का तरीका। अब यहाँ पर जरा ध्यान दीजिएगा, ये मेथेनॉल का रासायनिक सूत्र कैसे बन रहा है, यानी कि देख लीजिएगा C H three O H है ना, लास्ट में ओ एच आ रहा है कि नहीं, जैसे कि मैंने पहले बताया कि ओ एच आएगा, यहाँ पर पहले से लिख दिया हूँ ताकि समय की बचत होगी, वीडियो लंबी हो रही है तो आप घबराए नहीं, यहाँ पर सुनिएगा ओ एच लास्ट में आएगा सी एच थ्री। अब यहाँ देखो कार्बन की संख्या एक है तो मेथ, मेथ हुआ कि नहीं, अब प्लस लास्ट में ओ एच है ना तो ऑल प्लस इसमें क्या जोड़ेंगे, ये ऑल जोड़ेंगे, ऑल, ये क्या बन गया, मेथेनॉल बन गया कि नहीं बन गया, मेथेनॉल बन गया। अगर इसका संरचना सूत्र दिखाना है ना इस तरीके से ओ एच के साथ, तो देखिए कैसे दिखाना है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या करेंगे, पहले से ये ओ एच है ना, ठीक है ना, पहले से OH है, ये बॉन्ड इस तरीके से रहेगा। अब क्या करेंगे, C यहाँ लगा देंगे और इसके पास क्या है, ये मेथेन का रासायनिक सूत्र है ना सी एच थ्री, क्यों है बताइए क्यों है? देखिए अब यहाँ पर मैं फिर से समझा रहा हूँ। सबसे पहले मेथेन का, मेथेन से ही ना मेथेनॉल बना है, मेथेन से ही क्या बना है, मेथेनॉल, यानी ऑल आकर जुड़ गया है। जिस तरीके से हेलो ग्रुप का तत्व आकर के, ठीक है ना, चाहे क्लोरो हो, चाहे फ्लोरो हो, चाहे आइडो हो, चाहे ब्रोमो हो, ये विस्थापित करके अपना प्रक्रियात्मक समूह के साथ उसका नामकरण हम लोग कर रहे हैं, इसके प्रक्रियात्मक समूह के साथ उसका नामकरण कर रहे हैं। उसी तरीके से इस समूह में एल्कोहल ग्रुप का भी जो आ करके इसमें से भी हाइड्रोजन को विस्थापित करते हैं तो इसके साथ भी कुछ नाम करेंगे। कैसे करेंगे, तो देखिए मेथेन है ना, तो मेथेन अच्छा खासा सी एच फोर था बेचारा, सी यहाँ देखिएगा एच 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 एच, अब बेचारा क्या किया, ये हट गया, एगो एच को विस्थापित कर दिया, कौन, एल्कोहल ग्रुप का एगो OH आकर के यहाँ पर ये विस्थापित कर दिया, एच को विस्थापित कर दिया। जिस तरीके से प्रक्रियात्मक समूह में मौजूद हेलो ग्रुप का तत्व आकर के, ठीक है ना, एच को विस्थापित कर रहा था, अब उसी तरीके से एक और समूह एल्कोहल ग्रुप का आया और आकर के क्या कर दिया बेचारा, ये ये जो है ना, ये एल्कोहल, ये एल्कोहल का OH आकर के एच को विस्थापित करके OH अपना जगह ले लिया। अब इसको हम क्या करेंगे, मेथेन तो हो ही गया, प्लस ये कौन विस्थापित किया, OH ना, ऑल ना, तो हमसे हम क्या करेंगे, एल्कोहल ग्रुप का यानी ऑल वाला आकर के विस्थापित किया, तो इसीलिए मेथेन प्लस ऑल बराबर हो जाएगा मेथेनॉल। देख रहे हैं ना, नोमेनक्लेचर करने का यही तरीका है, मेथेनॉल। समझ में आया? इस तरीके से मान के चलिए कि अब यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा सा पॉइंट शुड बी नोटेड। अब यहाँ पर देखिए अब हो क्या रहा है, जैसे कि मान के चलिए कि हमको क्या करना है, खूब अच्छा खासा एथेन बनाना है। एथेन, एथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है भाई, एथेन का रासायनिक सूत्र सी टू, ठीक है ना, H six, C two H six meth eth. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, खूब अच्छा खासा हम बना दिए, चलो भाई ये बन गया, ठीक है ना, बन गया बन गया बन गया बन गया, नो प्रॉब्लम, घबराना नहीं। इस एच को जिस तरीके से प्रक्रियात्मक समूह में मौजूद हैलोजन ग्रुप के तत्व आकर के विस्थापित करके फ्लोरीन या क्लोरीन, ठीक है ना, हेलो ग्रुप का आकर के विस्थापित करके अपने आप को, ठीक है ना, बड़ा दिखा दिया, उस तरीके से एल्कोहल ग्रुप से भी आने वाले, ठीक है ना, एल्कोहल ग्रुप की OH H को विस्थापित करेगा और OH लग जाएगा। OH जैसे ही लग जाएगा ये क्या हो जाएगा, अब ये पहले से था एथेन, क्या हो जाएगा, पहले से था एथेन, अब इसमें आ गया कौन, एल्कोहल ग्रुप का ना, तो एल्कोहल का हम पूरा एल्कोहल नहीं लेंगे, लास्ट वाला ऑल ले लेंगे। ये क्या बन गया, एथेनॉल। बना कि नहीं बना, सोचिए, बना कि नहीं बना। अब देखिए ये कगो बचा सी टू, अब ये कगो बचा एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एच फाइव और ये हो जाएगा ओ एच। ये देख रहे हैं ना, आणविक सूत्र भी तैयार हो गया C two H five O H. क्या चीज़ का, एथेनॉल का रासायनिक सूत्र क्या होगा मेरे भाई, एथेनॉल का तो C two H five O H. क्यों हुआ भाई, सुनिएगा ध्यान से, क्योंकि यहाँ पर एच एगो विस्थापित हो गया, अगर नहीं हुआ रहता तो यहाँ पर एच सिक्स रहता, यहाँ पर एगो कम कर देना है और ये एगो एच वाई यहाँ पर आ गया, आइए ठीक है ना, एगो ऑक्सीजन आ गया। बातें समझ में आ रही है क्या, समझ में आ रही है? अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
उसी तरीका से मेथेनॉल यानी कि एल्डिहाइड ग्रुप में अल आएगा लास्ट में। देखिएगा यहाँ पर क्या है, मेथेन का अच्छा खासा फार्मूला क्या था, देखिएगा मेथेन का अच्छा खासा फार्मूला बेचारा क्या था, मेथेन, देखिएगा मेथेन सी एच फोर था ना। अब देखिए ये इस तरीके से था, एच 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 बेचारा ये था। अब ये क्या हुआ, हट गया। क्यों हट गया, क्योंकि यहाँ पर आ गया। अच्छा एक और चीज़ ध्यान में रखना है, क्या चीज़, यहाँ पर देखिएगा पहले से ये कार्बन है, पहले ही ये मीथेन के फॉर्म में है, एक कार्बन लेकर के। हम क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ दिमाग नहीं लगाएंगे, यहाँ पर सी एच ओ है ना, ठीक है ना, सी एच ओ है ना, सी एच ओ है ना, यहाँ पर सिर्फ एक हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी, मेथेनॉल हो जाएगा। कैसे, तो अब देखो ये तो एच सी एच ओ तो ये बन ही गया है, इसका आणविक सूत्र, मेथेनॉल का आणविक सूत्र और रासायनिक सूत्र क्या होगा, एच सी एच ओ। अब ये तो हो गया आणविक सूत्र, लेकिन इसका स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, इसका संरचना कैसे बनेगा, तो देखिएगा ये पहले से ये बना हुआ है, देख रहे हैं ना, ये bond C double bond O और यहाँ पर एच है ना, यहाँ पर खाली एच लगा दो, हो गया। अगर आपको एथेनॉल भी बनाना हो, एथेनॉल, एथेनॉल ध्यान से सुनिएगा, एथेनॉल, एथेन का पहले सूत्र लिख दीजिएगा, क्या हो जाएगा, सुनिएगा ध्यान से, सी टू, ठीक है ना, एथेन का सी टू एच सिक्स था ना। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, सी टू सी, ठीक है ना, और यहाँ पर एगो ई हो गया, एगो ये हो गया, इसका भी ले लेना है कार्बन, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या हो गया, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है ना, और यहाँ पर हो गया एच, और यहाँ पर हो गया एच, यहाँ पर हो गया एच, और यहाँ पर हो गया एच। यहाँ देखिए ये अपना अष्टक पूरा कर लिया, ये अपना अष्टक पूरा कर लिया, देख रहे हैं ना, एथेनॉल में दो कार्बन हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या हो गया, सुनिएगा ध्यान से, अब यहाँ पर ये क्या था, सी एच ओ था ना, सी एच ओ था ना ये, अब यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, सी, ठीक है ना, एच थ्री। अब देखिएगा कौ गो हाइड्रोजन था, एक तीन एक चार गो, तो एक दो तीन चार गो हाइड्रोजन हो गया कि नहीं, देखिए तीन गो ये एक गो हाई। इसका आणविक सूत्र भी हम बता रहे हैं, सुनिएगा ध्यान से। पहले क्या था, ये मेथेनॉल का था, मेथेनॉल का तो आप समझ गए। अब यहाँ पर एथेनॉल का बनाने को मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये ऑलरेडी पहले से था, देख लीजिए फिर से समझिए, ये पहले से क्या था, सी बॉन्ड ओ और बॉन्ड एच, और हमने सिर्फ एच लगा दिया तो क्या बन गया, मेथेनॉल, यानी एच लगा दिया था। अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक और कार्बन बढ़ा के हम एच कार्बन एक बढ़ाए तो तीन गो हाइड्रोजन बन गया। अब ये क्या होगा, तीन गो हाइड्रोजनों को पहले लिख दो, ठीक है ना, सी एच थ्री, उसके बाद से क्या लिखो, सी, उसके बाद से H O, C H three C H O. अब ये क्या हो गया, मेथ एथ, ये एथ एथेन हो गया, एथेन, अब प्लस अल, तो क्या हो गया, एथेनॉल, एथेनॉल। समझ में आया, गुड, वेरी गुड। उसी तरीके से प्रोपेनॉन, कीटोन ग्रुप का जो प्रक्रियात्मक समूह जो बनेगा वो कैसे बनेगा, प्रोपेनॉन का। तो देखिए यहाँ पर देख लीजिएगा, मेथ एथ प्रोप, यानी तीन गो कार्बन है ना, तो सबसे पहले प्रोपेन का रासायनिक सूत्र होता है, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी Meth eth prop C three H और एट, यही ना होता है। देखिए एक दो तीन, यहाँ पर देखिए अगर इस तरीके से है तो समझिएगा, देखिए ये देखिए एक दो तीन, तीन तीन छः दो आठ, हाँ ठीक है गुड। ये हो गया प्रोपेन का मेथ एथ प्रोप। अब ये हुआ ये कि ये जो है ना कीटोन ग्रुप में ये सी माने बीचुआ में है जो है ना ये वाला, ये आकर के जगह ले लिया, ठीक है ना, क्या कर लिया, जगह ले लिया। तो जगह ले लिया तो ये तो जगह ले ही लिया, यानी कि अब ये क्या कर दिया, जगह ले लिया। और उसके साथ साथ ठीक है ना क्या कर दिया, यहाँ पर देखिएगा ये जो जगह हुआ बीचवा में लिया ना, तो क्या हुआ देखिएगा ये बीच में जगह ले लिया। अब भाई जो दो है ना, दो दो carbon बच गया, दो carbon बच गया, इसलिए ये सी एच थ्री एक तरफ हो गया और सी एच थ्री एक तरफ हो गया। जब एक तरफ हो गया तो सी एच थ्री हम एक तरफ लिखें और सी एच थ्री एक तरफ, और ये बीच में आ गया, इसलिए मेथ एथ प्रोप प्रोप हो गया। अब प्लस कीटोन ग्रुप का है तो प्रोपेनॉन। अब इसको बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो देखिएगा सी यहाँ पर लगा देंगे, एच लग गया, और प्लस ये देखिएगा ये इस तरह है ना सी और इस तरह और डबल बॉन्ड ओ तो हो गया, ये हो गया, प्लस सी और एच यहाँ पर लगा देंगे, एच हो गया, बन गया, क्लियर, नो प्रॉब्लम। देखिए तीन और तीन छः, तीन और तीन छः, ठीक है ना, और दो गो हाइड्रोजन को विस्थापित किया है बेचारा, तो हम क्या किए हैं यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ कर दिए, यहाँ पर हो गया ना। सेम इसी तरीके से कीटोन का स्ट्रक्चर बन गया कि नहीं बन गया। अब आइए मेथेनोइक अम्ल के बारे में बात करते हैं। मेथेनोइक, सबसे पहले मेथेन का तो फार्मूला सी एच फोर जानते हैं, लेकिन हुआ ये कि पहले से ही ये सी है, पहले से ही मेथेन का नाम लेकर के बैठा हुआ है, तो यहाँ पर हो गया कि नहीं। तो अब यहाँ पर क्या चाहिए, एगो खाली एच लगा दो, तो एच सी ओ ओ एच हो गया कि नहीं। अब इसका बनाना है तो देखिए पहले से ही सी ओ एच है और प्लस यहाँ पर डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड ओ, यानी कि पहले से ही मेथेन का रूप धारण किया हुआ है, खाली उसमें ओइक यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्ल का थोड़ी सी मात्रा डाल देना है, यानी हाइड्रोजन डाल देना है, और ये बन गया मेथेनोइक अम्ल, ठीक है ना। अब मान के चलिए कि अगर आपको थोड़ा देर के लिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको थोड़ा देर के लिए मेथ के बाद एथ वाली बात आ रही है, मेथ के बाद एथ यानी दो carbon के साथ बनाना चाहिए, तो एगो carbon में बढ़ा दो, या एगो carbon बढ़ाया तो ये क्या बन गया, हाइड्रोजन, ठीक है ना। अब क्या करोगे, सी एच थ्री कर दिया, ये वाला भाग लिख दिया, प्लस ये क्या बन गया, जिस तरीके से सी ओ ओ एच, ये क्या बन गया बताओ, दो carbon है ना, तो मेथ एथ यानी एथेन हो गया, एथेन हो गया, एथेन हो गया, प्लस अब ये क्या था, कार्बोक्सिलिक ग्रुप का था ना, तो ओइक अम्ल इसमें जोड़ देंगे, ओइक, ओइक अम्ल जोड़ देंगे, ये टोटल नाम क्या बन जाएगा, एथेनोइक, एथेनोइक अम्ल बन गया, समझे, यानी एथेनोइक अम्ल बन गया। कुल मिला जुला करके हम लोग बहुत ही आसानी से अगर आप इस चीज़ को दिमाग में रख लेते हैं कि एल्कोहल में ऑल हमेशा लास्ट में आता है, एल्डिहाइड में हमेशा ऑल लास्ट में आता है, कीटोन में ओन आता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल में ओइक अम्ल के रूप में हम लोग प्रोनाउंसिएशन करते हैं, और उसका ये जो है ना आणविक सूत्र को याद कर लेते हैं कि लास्ट में ओ एच आता है, सी एच ओ आता है, सी ओ बीच में आता है, यहाँ पर बॉन्ड है, और यहाँ पर बॉन्ड सी ओ ओ एच आता है। अगर ये याद कर लेते हैं, इससे भी ऑब्जेक्टिव अगर पूछेगा तो आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर इसका स्ट्रक्चर बनाने के पूरा दे दें तो भी बनाना काफ़ी आसान हो जाएगा। हैं देखिए, कभी भी मान के चलिए कि हमको मेथेनोइक एथेनोइक तो बन गया, हमको मान के चलिए कि आ, प्रोपेनोइक बनाना है, ठीक है ना, प्रोपेनोइक। और प्रोपेन में कितना कार्बन होता है, मेथ एथ प्रोप, तीन को होता है। चलिए प्रोपेन भी छोड़ दो, पेंटेनोइक हमको बनाना है, पेंटेनोइक अम्ल बनाना है। मेरे को इच्छा कर रहा है कि पेंटेनोइक अम्ल बनाए, meth eth prop but pent, यानी पांच को कार्बन चाहिए, पहले से ये कार्बन एक को लेकर बैठा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है ना, तो कोई बात नहीं है। यहाँ पर देखो कैसे बनाते हैं, ये कोई लिया हुआ है ना, देखिएगा। अच्छा देखिए जो लास्ट में ना वो लास्ट में लगा, हाई बेचारा बीच में ही लगता है तो बीच में लगाना, ठीक है ना। ये देखो अब बाकी सब लास्ट में लगता है। यहाँ देखो सबसे पहले इसको हम बना लेंगे, नो प्रॉब्लम, ये देवता तू यहाँ पर आ जा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है देखो, हमको क्या बनाना है, meth eth prop but pent, यानी पेंटेनोइक बनाना है ना। तो पहले से हमारे पास पांच गो कार्बन रहेगा तभी तो जाकर पेंट पेंटेन का बनेगा। तो पहले से एगो इसमें से एगो बेचारा ले लिया है, नो प्रॉब्लम, जा रे बाबा तू खुश रहो। अब हमको मात्र चार गो कार्बन के साथ जोड़ना है, लो चार गो कार्बन के साथ जोड़ना है, एक दो तीन और ये चार। अब देखो ये होगा कि नहीं हो गया, होगा वा कि नहीं होगा वा ना। <laughs> तो चलिए अब यहाँ पर क्या हुआ देखिए, एक दो तीन चार, तो सी, ठीक है ना, फोर, और ये पहले से सी है ना, तो देखो यहाँ पर पहले से सी हो, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर हाइड्रोजन इसका लिखेंगे ना जी, तो यहाँ पर देखो hydrogen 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 hydrogen. अब देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एच नाइन, और यहाँ पर हम क्या करेंगे सी ओ ओ एच, हो गया कि नहीं, C four H nine C O H. तो I hope कि ये जो प्रक्रियात्मक समूह आपके दिमाग में फिट करने की कोशिश किया बहुत ही अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे। तो चलिए बिना देर किए इसका नेक्स्ट टॉपिक भी समझ लेते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक जो काफ़ी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग पढ़ लेते हैं। तो बिना देर किए देखते हैं क्या है ये टॉपिक है, साबुन तथा अपमार्जक, सोप एंड डिटर्जेंट। देखिए अपमार्जक के बारे में तो उतना नहीं पढ़ना है, लेकिन साबुन के बारे में पढ़ना है। देखिए साबुन क्या है भाई, तो साबुन के अणु, सबसे पहला बात कि साबुन के अणु लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल, जैसे कि थोड़ी देर पहले हम कार्बोक्सिलिक अम्ल के बारे में हम चर्चा भी कर रहे थे और कार्बोक्सिलिक अम्ल का ऑलरेडी प्रक्रियात्मक समूह हम ऑलरेडी बहुत अच्छे ढंग से समझा रहे थे। अगर आप समझ गए होंगे तो खुद ही मतलब ये आगे समझ में आएगा। कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम एवं पोटेशियम लवण होते हैं, ये बातें क्लियर हो गई। अब देखिए कार्बोक्सिलिक अम्ल में जब भी कभी आ, मतलब आपको उसका आणविक और रासायनिक सूत्र देखने को मिलेगा उसमें लास्ट में सी ओ ओ एच होता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल के बारे में जो थोड़ी देर पहले चर्चा कर रहा था। और ये आर में क्यों दिया हूँ, क्योंकि देखिए आर ये है कार्बन श्रृंखला, ठीक है ना, कैटेशन ऑफ, कैटेशन ऑफ, ठीक है ना, कार्बन, समझ रहे हैं, यानी कार्बन की श्रृंखला, पीछे ढेर सारे कार्बन की चेन बनी हुई है, ढेर सारे कार्बन और हाइड्रोजन के यानी हाइड्रोकार्बन के श्रृंखला बने हुए हैं। तो आर से समझ लेना है कैटेशन ऑफ कार्बन, बोले तो चेन ऑफ कार्बन, यानी बहुत सारे, माने मान के चलिए पंद्रह बीस पच्चीस कितना भी हो सकता है, अब जितना से साबुन बनाया जाए, ठीक है ना। तो मान के चलिए कि कैटेशन ऑफ कार्बन कहिए या चेन ऑफ कार्बन कहिए, बहुत सारे कार्बन की श्रृंखलाएं होती हैं जो कार्बन हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोकार्बन का एक श्रृंखला बनाती है। और उसके बाद से जो कार्बोक्सिलिक अम्ल, कार्बोक्सिलिक अम्ल, देखिए कार्बोक्सिलिक अम्ल के बारे में चर्चा की, कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम या पोटेशियम के लवण होते हैं, साबुन कहलाता है। यानी कि जो कार्बन की चेन पीछे लगी हुई है उसके आगे अगर कार्बोक्सिलिक अम्ल आ जा रहे हैं, यानी प्रक्रियात्मक समूह के कार्बोक्सिलिक अगर अम्ल आ जा रहे हैं, तो इस कार्बोक्सिलिक अम्ल में, ठीक है ना, हाइड्रोजन को विस्थापित करके सोडियम तथा पोटेशियम का ये एक लवण होते हैं जिसे साबुन कहलाता है। तो आर हो गया क्या चीज, अब इसका फार्मूला है आर, ठीक है ना, bond C O O N A, तो ये हो जाएगा कपड़ा धोने के लिए। अच्छा देखिए सोडियम जो है ना, सोडियम, सोडियम, सोडियम से क्या होगा, कपड़ा धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और पोटेशियम से क्या होता है, स्नान करने के लिए, जो हम लोग नहाने के लिए जो साबुन का इस्तेमाल करते हैं ना, उसमें पोटेशियम की मात्रा होती है। और जो कपड़ा धोने के लिए साबुन का इस्तेमाल किया जाता है ना, तो वो क्या है, वो आपका सोडियम से बना होता है। अब देखिए इसका हम दिखा रहे हैं कैसे, बहुत ही अच्छे ढंग से। ये देखिए इस तरीके से दिखाया जाता है, ठीक है ना। और ये इस तरीके से दिखाया जाता है ना, तो इसको आप डिजाइन मत समझिएगा। यहाँ देखिए कार्बन यहाँ रहेगा, कार्बन यहाँ, कार्बन यहाँ, कार्बन यहाँ, कार्बन यहाँ, कार्बन यहाँ, इस तरीके से ये कार्बन रहेगा और इसके साथ हाइड्रोजन जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है ना। मान के चलिए कि इस तरीके से हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, हाइड्रोजन जुड़ा रहता है। और ये जो हो गया ना, ये हो गया आपका पूंछ, क्या हो गया, पूंछ, जिसको हम लोग जल विरागी शिरा कहेंगे, ठीक है ना, जल विरागी। अब यहाँ जो है आइएगा तो यहाँ पर N A plus sodium plus में ही रहता है, ठीक है ना, और बाकी ये इधर के हैं जो भी अणु वो माइनस में ही रहेंगे, क्योंकि अधात्विक तत्वों का ये क्या है, एक चेन है। और इधर आप इसके मुख्य भाग यानी मुंह पर आइएगा, मुख पर आइएगा, शिरा पर आइएगा, तो ये शिरा आयनिक शिरा कहलाएगा, अर्थात जलरागी शिरा कहलाएगा। क्या कहलाएगा, जलरागी शिरा। और इसको हम आयनिक शिरा और जलरागी शिरा क्यों कहेंगे, क्योंकि इस पर प्लस है, ठीक है ना, यहाँ पर एक धातु आ गया, एक धात्विक तत्व आ गया, ठीक है ना, तो धात्विक तत्व से ये आयनिक शिरा बन गया, अर्थात जलरागी शिरा बन गया। ये बातें समझ में आ गई। अब देखिए ये जो जलरागी शिरा है ना, ये इसको जल से बड़ा प्यार होता है, यानी जल से मोहब्बत होता है, इसलिए इसको जलरागी शिरा नाम रखा गया। और ये आयनिक शिरा होता है ना, जल के साथ मतलब जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से साझेदारी करता है। और ये जो पूंछ है ना जलविरागी सिरा, ये गंद जहाँ गंदगी होती है ना वहाँ पर जा करके अपने आप को कुछ इस तरीके से व्यवस्थित कर लेता है। मान के चलिए कि ये एक क्या है, साबुन का एक कण है। ये क्या किया, बहुत सारे कण मिल करके, मान के चलिए कि एक यहाँ पर गंदगी है, जैसे कि यहीं गंदगी है, देख रहे हैं ना, ये गंदगी है। और ये क्या हुआ, साबुन के जो कण है ना, ये क्या हुआ, ये जलविरागी सिरा, ये जो पूंछ है ना, ये पूंछ आकर के अपने आप को इस तरीके से व्यवस्थित कर लिया, माने जितने भी ये कण है ये कुछ इस तरीके से व्यवस्थित कर लिया कि ये जितना भी पूंछ है ये गंदगी को घेर लिया। और ये जो आयनिक सिरा है ना, आयनिक देख रहे हैं ना, ये आयनिक सिरा है, ये आयनिक सिरा जो है जल जलरागी सिरा, ये क्या हुआ, ये जल के संपर्क में है, मान के चलिए यहाँ जल है और यहाँ पर ये गंदगी है, तो ये क्या हुआ, देखिए ये आयनिक सिरा है ना, ये प्लस वाला माइनस को अपने तरफ खींच रहा है और ये वाला क्या करता है, प्लस को अपने ओर खींचने की कोशिश करता है। इस तरीके से खींचातानी होता है ना, मतलब मैल यहाँ पर निकल जाता है, मैल निकल जाता है। उसके बाद जब हम लोग फटकते हैं ना, कपड़ा को जब पटकते हैं तो उसके बाद से क्या हो जाता है, वो पानी के साथ आराम से जो है ना गंदगी साफ हो जाता है। कुल मिला जुला करके ये जो व्यवस्थित जो मान के चलिए कि जो सपोज मान के चलिए सोडियम और पोटेशियम का जो कार्बोक्सिलिक अम्लों से बने, ठीक है ना, एक आणविक जो समूह का जो ये व्यवस्था दिख रहा है ना, इसी को हम लोग मिसेल कहते हैं। क्या कहते हैं, मिसेल कहते हैं। फिर से समझिएगा, देखिएगा ये जितना भी ये पीछे वाला हिस्सा है ना, ये पूंछ है, ठीक है ना, जिसको हम लोग जलविरागी सिरा कहते हैं, इसको पूंछ कहेंगे। ये हो गया आपका क्या चीज, ये क्या होता है, ये मैल के साथ, ठीक है ना, अपने आप को एडजस्ट करता है। और जितना भी ये मतलब ऊपर वाला है, ये आयनिक सिरा है, जलरागी सिरा, ये जल के साथ अपने आप को एडजस्ट करता है। और उस बीच मान के चलिए कि यहाँ पर जो गंदगी है ना, ये अपने आप को इस तरीके से व्यवस्था करता है कि इस व्यवस्था को हम लोग क्या कहते हैं, मिसेल कहते हैं, ठीक है ना। इस व्यवस्था को ही इस सुसज्जित तरीके से जो दिखाई दे रहा है ना, जिस तरीके से मैल को चारों तरफ से एकदम जकड़ लिया कि अब तुम कहीं नहीं भागने वाला, इसको पकड़ लेता है, ये पूंछ जो है ना चारों तरफ से घेर लेता है। उसके बाद से ये जो आयनिक सिरा है ना, ये अपने तरफ खींचता है, ये अपने तरफ इस तरीके से मतलब जो है ना झाका झूमर एक तरीके से समझिए तो मतलब है ना खींचाता नहीं होता है, तब तक मैल ऊपर आ जाता है। और उसके बाद से जब हम लोग फटकते हैं पटकते हैं, कपड़ा को उठा पटक करते हैं, पानी के साथ आराम से जो है ना इसका मैल का विसर्जन हो जाता है, यानी कि मैल निकल कर बाहर चला जाता है। और इसी सिस्टम को हम लोग मिसेल कहते हैं। बातें समझ में आ गई, ये है साबुन, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि अपमार्जक क्या है, हालांकि अपमार्जक के बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना। अपमार्जक भी क्या होता है ना, लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल, मान के चलिए कि सी ओ ओ है, ठीक है ना, तो ये क्या है, अमोनियम और सल्फोनेट का, समझ रहे हैं ना, सल्फोनेट का ये लवण होते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, ये अपमार्जक हो गया। यानी अपमार्जक किसे कहते हैं, तो अपमार्जक भी क्या होते हैं, लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल के अमोनियम या सल्फोनेट लवण होते हैं, ठीक है ना। तो आई होप कि यहाँ तक जो भी हम इस चैप्टर के बारे में जितना कुछ भी टॉपिक से रिलेटेड कंसेप्ट देने की कोशिश किया, आपके दिमाग में फिट हो गया होगा, बहुत ही अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे। अगर समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा गुरुदक्षिणा के रूप में, और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। व्हाट्सएप वगैरह चलाते होंगे तो व्हाट्सएप पर भी लगा दीजिएगा, ताकि आपके साथ जो भी जुड़े हुए हैं ना वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकेंगे और बोर्ड एग्जाम की अच्छी तैयारी कर पाएंगे। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊं, पता है इस चैप्टर को हल्के में लेने की कोशिश मत कीजिएगा। पता है इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उठाया जाता है और ये चैप्टर जो है ना एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर दोबारा भी देखने की ज़रूरत पड़ जाए ना तो आप दोबारा देख लीजिएगा, तेबारा भी देखने को ज़रूरत पड़े तो तेबारा भी देख लीजिएगा, चार पाँच बार देखने की ज़रूरत पड़े तो चार पाँच बार देख लीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि मैं अपना वॉच टाइम बढ़ाने के लिए कह रहा हूँ, क्यों?
देखिए ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तीन चैप्टर जो है ना मैं ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूँ, ये चौथा चैप्टर, इसके बाद से नेक्स्ट और चैप्टर आएगा, पूरा का पूरा केमिस्ट्री का खात्मा हो जाएगा। अगर आपको इसका प्लेलिस्ट ढूंढना है ना तो इसी प्लेटफॉर्म पर प्लेलिस्ट वाली सेक्शन में जाइएगा और लिखा है class tenth science for session 2024-25 के नाम से ऑलरेडी ये प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है ना। तीन चार पाँच प्लेलिस्ट के बाद आपको ये प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट में मौजूद सारे वीडियो को आप देख लीजिएगा, इस वीडियो को भी देख लीजिएगा। लेकिन हाँ, एक बात जरूर ध्यान में रखिएगा कि पूरा का पूरा कंसेप्ट हम आपको समझाने की पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट जो है ना अपना एनर्जी झोंक दिए हैं, तो क्यों ना आप इस वीडियो को सार्थक बनाइए, पूरा का पूरा जो है ना वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों में, ताकि इस वीडियो का फ़ायदा आपके दोस्त भी, आपके जो भी साथी संगाती हैं ना, वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।